Hello friends, welcome to the concept YouTube channel. मेरा नाम है Vishal Chauhan और UPSC CSE के लिए Ancient History की हमने जो सीरीज शुरू करी है उसमें आज हमारा लास्ट टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें हम पोस्ट गुप्ता पीरियड में लास्ट में पल्लव्स और चालुक्यों के बारे में स्टडी करेंगे आज। यानी कि इससे पहले पोस्ट गुप्ता पीरियड में हर्षवर्धना यानी नॉर्थ इंडिया की क्या सिचुएशन थी गुप्ता के जाने के बाद, और अब हम समझ रहे हैं कि साउथ इंडिया की क्या सिचुएशन है। उसके अलावा संगम एज हम समझ ही चुके हैं, ठीक है। सो आज के टॉपिक को समझने से, समझने के लिए आपको उन सभी टॉपिक्स को देखना बहुत ज़रूरी है। तो मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूँगा कि अगर उन्होंने अभी तक प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं तो द कॉन्सेप्ट है चैनल का नाम, उस पर जाइए। एंशिएंट और मिडिवल की सीरीज वहां पर शुरू हो चुकी है। एंशिएंट में आज लास्ट टॉपिक है, राइट। उसके अलावा मिडिवल में भी जो है वो आप जुड़ते चले जाइए। आप लोगों को पता है मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी क्या है, हम प्रोसेस ऑफ चेंज को समझ रहे हैं और सिंस ये सेशंस कवर कर रहे हैं प्रीलिम्स के लिए, सो हमारा मेन फोकस जो है वो किस पर रहता है, टाइप ऑफ क्वेश्चंस पर, किस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो प्री में बनते हैं। लेकिन प्री में, प्री के लिए तो है ही सेशंस, लेकिन उसके अलावा मेंस के लिए कॉन्सेप्ट बिल्डिंग भी हो रही है, क्योंकि पूरा प्रोसेस ऑफ चेंज का कॉन्सेप्ट तो मैं आपको समझाता ही हूँ, ठीक है। सो पिछले सेशंस देखिए, उन सेशंस में आप जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हमारे, मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी क्या है और हम अभी तक किस मतलब कर्वेचर में रहकर हमने सब्जेक्ट को कैसे प्रिपेयर किया है, ठीक है। उसके अलावा अगर आप चाहते हैं इन सभी सेशंस के आपको पीडीएफ मिल जाए तो Telegram Channel है मेरा Chauhan underscore sir underscore history. इस Telegram Channel को Subscribe कीजिए, आपको सारे पीडीएफ मिल जाएंगे सेशंस के। उसके अलावा इस Telegram Channel पर सभी स्पेशल क्लासेस के लिंक मिलेंगे, क्योंकि अभी प्रीलिम्स की सीरीज चल रही है तो हमने अभी रिसेंटली प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज खत्म करी, जिसमें हमने 2020 से 1990s तक के जो है वो पेपर देखे। उसके बाद अब हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज चल रही है प्रीलिम्स के लिए, ठीक है, जिसमें हम चैप्टर बाय चैप्टर जो है वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़, टॉपिक्स से रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे और एक रिवीजन करते हुए जाएंगे, टाइप ऑफ क्वेश्चंस को देखते जाएंगे हम। उसके अलावा सेम नाम से मैं आपको इंस्टा पर भी मिल जाऊंगा, अगर आपका कोई डाउट है तो आप मुझे डायरेक्ट मैसेज इंस्टाग्राम पर भी कर सकते हैं। आप अगर कोई बुक चाहते हैं तो मुझे आप इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हैं। हो सकता है अगर मेरी कैपेसिटी में रहा तो वो बुक मैं आपको Telegram Channel पर प्रोवाइड कर सकूंगा, ठीक है। उसके अलावा अगर आप अपने घर के कंफर्ट में बैठ के UPSC CSE के लिए तैयार करना चाहते हैं तो Unacademy आपके लिए लेकर आया है Subscription plan plus and iconic, जिसमें इंडिया के top educators से आपको पढ़ने का मौका तो मिलेगा ही, जिसमें डेली की लाइव क्लासेस हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्स है, unlimited access is a great feature, right. उसके अलावा लाइव टेस्ट एंड क्विजेज हैं। और अगर आप एक साथ इतनी लमसम पेमेंट नहीं कर सकते हैं तो Unacademy लेकर आया है लोन फॉर UPSC, जिसमें zero rupees processing fees, zero percent interest rate, दो घंटे के अंदर approval, no hidden charges, minimal paper work, right. इस लिंक पर जाइएगा, वीडियो के नीचे आपको ये डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, बाकी की बाकी सारी इंफॉर्मेशन आपको लोन के बारे में मिल जाएगी।
जैसे कि मैंने कहा ना, इंडिया के टॉप एजुकेटर्स से पढ़ने को, पढ़ने का मौका आपको मिलता है, उनके साथ आप लाइव इंटरेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास आइकॉनिक प्लान है प्लस के अलावा, सो आपको पर्सनल गाइडेंस मिलती है, टेस्ट एनालिसिस मिलता है, स्टडी मटेरियल मिलता है, एक्सपर्ट गाइडलाइंस मिलती हैं, राइट। दैट इज वो एडिशनल फीचर्स हैं आइकॉनिक के। उसके अलावा अगर आप 10% का डिस्काउंट चाहते हैं तो डेफिनेटली मेरा कोड यूज कीजिएगा Chauhan underscore sir underscore history, आपको मिलेगा 10% का डिस्काउंट और मुझे मिलेगा आप लोगों का सपोर्ट। टेस्ट सीरीज शुरू हो चुकी है, rise world affairs Unacademy pathfinder free test series है, बहुत अच्छा मॉक की तरह काम करेंगे आपके लिए। अवेल करने के लिए कोड यूज करें Chauhan underscore sir underscore history. उसके अलावा एक ईयर के बैचेस, दो ईयर के batches, NCERT batches, right, strengthen your basic NCERT English में। उसके अलावा एक्सपीडिशन UPSC CSE 2023 जीएस बैच जो है वो शुरू हो चुका है। तो अगर आप एप्लीकेशन पर जाते हैं, हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं, तो इन सभी बैचेस के बारे में आपको डिटेल में नॉलेज वहां पर मिल जाएगी। Make sure you check that out, right. उसके अलावा हर Sunday Unacademy combat scholarship test हो रहा है, हिंदी में भी अवेलेबल है। कोड यूज करें Chauhan underscore sir underscore history enrol करने के लिए। टॉप 500 रैंकर्स को स्कॉलरशिप मिलता है और टॉप 3 रैंकर्स को पूरे साल की Subscription मिलती है फ्री, राइट। जरूर जो है वो एनरोल करें, बहुत बेहतरीन मॉक की तरह काम करता है आपके लिए ये भी। सो आइए शुरू करते हैं आज का हमारा सेशन। सो जैसे कि आप जानते हैं आज हम पढ़ने जा रहे हैं पल्लवों के बारे में, है ना, पल्लव्स के बारे में। तो अभी तक हम क्या जानते हैं पल्लव्स के बारे में, ठीक है। सो मैंने आपको संगम एज कराया था। संगम एज में मैंने आपको क्या बताया था कि संगम एज में तीन मुख्य हमारे राज्य थे, चेर, चोल और पांड्या, है ना, जिनका मैप ये रहा। देखिए, पांड्या, चेर और चोल। चोल जो है वो आपके कावेरी नदी के अराउंड और उरायूर और फिर तंजावुर उनकी सबसीक्वेंट कैपिटल रही, ठीक है। उसके अलावा पांड्या जो है वो मदुराई सिटी के अराउंड बेस्ड हैं और चेर जो है वो पेरियार रिवर के अराउंड बेस्ड है, ठीक है। काफी सारी जो है वो ट्राइबल्स और काफी सारे चीफ्टन्स जो हैं वो चेरों के अंडर आते हैं, ठीक है। उसके अलावा कांचीपुरम, कांचीपुरम के अराउंड जो है वो Pallav dynasty जो है वो डेवलप होगी। तो संगम एज के, पहली बात तो संगम एज के बाद, अब यहां पर कंफ्यूजन रहता है बच्चों को। देखिए संगम एज रखी थी हमने थर्ड सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी एडी के बीच, ठीक है। फिर उसके बाद दक्षिण भारत में चोल का डेवलपमेंट होगा नाइन सेंचुरी से। अब ये थर्ड सेंचुरी से नाइन सेंचुरी के बीच का जो पीरियड है, इसमें चोल जो है वो कहीं ना कहीं उनकी हिस्ट्री के बारे में जानकारी हमें बहुत कम है। और ये संगम एज को खत्म किया किसने? काल भरो ने। दैट मीन्स अब काल भरों को रिप्लेस कौन करेंगे दक्षिण भारत में? साउथ इंडिया में काल भरों को रिप्लेस करेंगे Pallav.
ठीक है। और Pallav, जब Pallav शक्ति में आएंगे, कालभरों को रिप्रेस करेंगे, ठीक है, तो पल्लवों के साथ साथ चेर, पांड्या और चोल भी मौजूद हैं, लेकिन बहुत छोटी छोटी कैपेसिटी में उनके बारे में, उनके इतिहास के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है। थर्ड से सिक्स सेंचुरी तक अंधकार है, जिसको डार्क एज कहा जाता है इनकी हिस्ट्री का, खास तौर के चोलों के बारे में, उनके बारे में तो जानकारी नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हो क्या रहा है। सो कालभरा जाएंगे थर्ड सेंचुरी एडी के बाद, थर्ड सेंचुरी एडी से लगभग सिक्स सेंचुरी तक कालभरा जो है वो इस पूरे एरिया को डोमिनेट करेंगे। और इसके बाद यहां पर धीरे धीरे कांचीपुरम से Pallav डेवलप होते जाएंगे, जो कालभरों को हराएंगे। और दूसरा जो है वो कॉन्फ्लिक्ट किसके साथ रहेगा इनका, देखिए Pallav यहां से डेवलप होंगे कांचीपुरम से, पहले तो इधर कालभराज होंगे उनको रिप्लेस करेंगे, और फिर नॉर्थ वेस्ट में देखिएगा चालुक्यों के साथ इनका कॉन्फ्लिक्ट रहेगा। क्यों? क्योंकि मैंने आपको बताया ही है साउथ इंडिया में जो भी शक्ति डेवलप हो रही है, जो भी पॉलिटिकल शक्ति डेवलप हो रही है, उनका मेन एम क्या है? क्या मेन एम है कि वेस्ट कोस्ट ईस्ट कोस्ट को प्रोटेक्ट किया जाए, ताकि ये वेस्ट कोस्ट ईस्ट कोस्ट वाला ट्रेड उनके हाथ में आए, बीच में टोल ना देना पड़े, राइट। अब ये काम चालुक्य जो है वो पल्लवों को करने से रोकेंगे, क्योंकि अगर चालुक्यों, अगर पल्लवों के पास वेस्ट कोस्ट ईस्ट कोस्ट दोनों आ गया, तो जो अरब ट्रेडर्स हैं, जो फारस के ट्रेडर्स हैं, वो चालुक्यों के अलावा Pallav से भी अच्छे ट्रेड कर सकेंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए इस पूरे कोस्ट लाइन पर चालुक्य की, चालुक्यों की मोनोपोली रहती है, तो अरब के साथ, फारस के साथ जितना भी ट्रेड है वो केवल चालुक्य करेंगे, ठीक है। तो जो भी शक्ति दक्षिण भारत में एक्टिव है वो यही चाहती है कि west coast east coast trade जो, मतलब ये पूरा कोस्टल लाइन जो है वो डोमिनेट कर ले। सो यही चालुक्य और पल्लवों के बीच में लड़ाई है। चालुक्य चाहते हैं कि वेस्ट कोस्ट जो है वो पल्लवों के पास ना आए, और चालुक्य ये चाहते हैं कि ईस्ट कोस्ट में भी ये वाला रीजन, वेंगी कलिंग वाला जो रीजन है, ये भी चालुक्यों के कंट्रोल में रहे। और Pallav इसका बिल्कुल विपरीत चाहते हैं। Pallav चाहते हैं कि ये माला, अ, माबार, मालाबार एज वेल एज इधर कोरोमंडल जो है वो पूरे कोस्ट किसके कंट्रोल में रहे, पल्लवों के कंट्रोल में रहे, ठीक है। तो ये तो आपको ध्यान रखना है कि जो कोस्ट लाइन है इनके लिए लड़ाई है, लेकिन not just coast line, production और कहां से निकल रहा है? प्रोडक्शन निकल रहा है एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस। एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस किसके अराउंड ज्यादा होता है? रिवर्स के अराउंड। तो जो तुंगभद्रा रिवर है, तुंगभद्रा और कृष्णा के बीच में जो द्वाब है, रायचूर का जो द्वाब है, कावेरी के जो फर्टाइल लैंड है, इन पर डिस्प्यूट रहता होगा, इनके लिए डिस्प्यूट रहता है। प्लस मैंने आपको बताया था कि एज होगी, एज के बाद डायनेस्टी, उस डायनेस्टी में किंग, उस किंग की सिटी। तो जो सिटीज हैं उन सिटीज से क्या चल रहा है और उन सिटीज में क्या देखने को मिलेंगे हमें? टेम्पल।
मैंने आपको एक ट्रेंड बताया था ना कि टेंपल आर्किटेक्चर को समझने का क्या तरीका है, कि किस राजा से कैसा टेंपल जुड़ा है। मैंने आपको बताया था ना पहले हमें एज देखना है कौन सी एज में है, ठीक है, फिर उस एज में कौन सी डायनेस्टी है और उस डायनेस्टी का कौन सा किंग है, उस किंग की कौन सी सिटी है। तो यहाँ पर हमें चालुक्यों के, चालुक्यों से जुड़ी हुई सिटी, पल्लवों से जुड़ी हुई सिटीज, राइट, सिटीज का भी हमें ध्यान रखना है क्योंकि पल्लवों के साथ कांचीपुरम जुड़ेगा, ठीक है, और चालुक्यों के साथ जुड़ेगी उनकी वतापी कैपिटल, ठीक है। तो आज हमें Pallav और चालुक्यों के बारे में पढ़ना है। Pallav और चालुक्यों के बीच में दक्षिण भारत में, दक्षिण भारत को अपने कंट्रोल में करने की या दक्कन के एरिया को अपने कंट्रोल में करने की जो है वो होड़ है। क्यों है? क्योंकि वो दोनों चाहते हैं कि west coast east coast trade जो है वो उनके पास रहे। लेकिन कहीं ना कहीं आप देखेंगे कि दोनों के बीच में एक अंडरस्टैंडिंग बनेगी कि चालुक्य जो है वो ऊपर वाला वेस्ट कोस्ट ईस्ट कोस्ट और Pallav जो है वो नीचे वाला वेस्ट कोस्ट ईस्ट कोस्ट अपने कंट्रोल में लेंगे, क्योंकि भारत से और साउथ ईस्ट एशिया से और अरब फारस से इतना ट्रेड है कि कोई एक बड़ा एम्पायर उसको हैंडल दक्षिण भारत में नहीं कर सकता। तो उन्होंने आपस में अंत में जो है वो हमें एक सहमति सी बनती हुई नजर आएगी। हम देखेंगे क्या वो सहमति बनी या नहीं बनी, या अगर पीस बना तो वो कितने समय तक वो पीस चला, ठीक है। सो that means आज के टॉपिक से हमें क्या-क्या मिलने वाला है। आज के टॉपिक से हमें मिलने वाला है Pallav और चालुक्यों का सबसे पहले तो पॉलिटिकल हिस्ट्री, ठीक है। उसके अलावा पॉलिटिकल हिस्ट्री के अलावा इनके एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में कुछ जानकारी लेंगे, और सबसे इंपॉर्टेंट रहता है इनका आर्ट और कल्चर। अब इनके आर्ट और कल्चर के बारे में केवल आपको एक ग्लिम्स भर दूँगा, क्योंकि जो कल्चर की सीरीज अभी जस्ट इसके बाद, क्योंकि ये लास्ट टॉपिक है, ठीक है, ये लास्ट टॉपिक है, इसके बाद कल्चर की सीरीज शुरू हो जाएगी, ठीक है। सो कल्चर की सीरीज में आपको मैं बहुत डिटेल में करवाऊँगा पल्लवों का आर्ट और कल्चर, यहाँ पर केवल आपको थोड़ा सा हिंट दे दूँगा, ठीक है। लेकिन हमारा मेन फोकस किस पे रहेगा? पॉलिटिकल हिस्ट्री और एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री पर, ठीक है। और पॉलिटिकल और एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री में किस तरह के क्वेश्चन बनेंगे, टाइप ऑफ क्वेश्चन भी तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है ना हमारे पास। तो प्रोसेस ऑफ चेंज में हमें क्या पढ़ना है, पॉलिटिकल हिस्ट्री और एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री पर खासा हमारा जोर रहेगा। आर्ट और कल्चर और रिलीजन, ये सारी चीजें हम कल्चर वाले पार्ट में तो कर लेंगे कवर, ठीक है। उन मतलब और आर्ट कल्चर रिलीजन इनकी जो है वो हल्की सी एक बिल्कुल मतलब नींव में रख दूँगा इन्हीं सेशंस में, बाकी कल्चर वाला पार्ट जब हम एक्सप्लोर करेंगे तो वहाँ पर डिटेल में कवर हो जाएगा, ठीक। उसके अलावा नेक्स्ट टाइप ऑफ क्वेश्चंस क्या होता है, टर्मिनोलॉजी। सो हम देखेंगे इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज हमें निकलती हुई दिखती हैं क्या, और सबसे इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या है, सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री। उसके अलावा साइट्स, इंपॉर्टेंट साइट्स, मैंने बोला ना कि सिटीज, पोर्ट सिटीज, ट्रेड, क्योंकि सारा झगड़ा जो है वो ऑलमोस्ट ट्रेड के लिए ही होता है, तो वो ट्रेड रूट्स, वो ट्रेड पोर्ट सिटीज जो है वो क्या क्या है, ठीक है।
सो आई होप अगर आप रेगुलरली मेरे सेशंस को फॉलो करते आ रहे हैं तो इन सारी टर्म्स के साथ जो है वो आप काफ़ी कन्वर्जेंट होंगे। आपको पता होगा कि हमें किस चीज, मतलब किन किन पॉइंट्स पर ध्यान देना होता है, ठीक है। सिंस ये प्री ओरिएंटेड सेशंस है, राइट, सो आप जो है वो process of change, terminology, sources of history, sites, chronology, इस तरह के क्वेश्चन पर ध्यान देंगे। लेकिन जीएस वन के लिए भी हमें नींव यहीं से ही डालनी है, ऑप्शनल के लिए भी हमें जो हल्का हल्का जो है वो कॉन्सेप्ट यहीं से ही डेवलप करना है। तो वो क्या है? वो है हमारे पास जीएस वन में तो आर्ट एंड कल्चर में, और ऑप्शनल के लिए जो है वो political as well as administrative history, ठीक है। उसके अलावा इकोनॉमिक हिस्ट्री का जो है वो हमें थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट यहीं से डेवलप करते हुए चलना है, ठीक है। सो आई होप आपका बेसिक अभी तैयार होगा, आपको पता चल गया होगा कि आज हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। सो पल्लवों से शुरू करते हैं सबसे पहले, ठीक है। इन सेंटेंसेस के माध्यम से मैं सारी कहानी आपको समझाऊँगा, डरो मत। पहला पॉइंट देखिए क्या है, after the decline of Sangam age, मैंने बोला ना संगम एज खत्म हुई, the Kalabhra dynasty ruled for about 250 years. Third century से लेकर सिक्स सेंचुरी तक किसने कंट्रोल किया? देखिए थर्ड सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी एडी या थर्ड सेंचुरी बीसीई से थर्ड सेंचुरी सीई तक हमारा संगम एज रहता है। यह हमें कहां से पता चला? हमें संगम लिटरेचर से पता चल रहा है, ठीक है। और हमारे पास कुछ आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज भी हैं, तो सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री ध्यान रखना है ना, हमारे पास sources of history literary as well as archaeological होते हैं। लिटरेरी में हमारे पास जो है वो कैसे लिटरेचर होंगे यहाँ पर? संस्कृत, जैन, बुद्ध, तमिल, तेलुगु लिटरेचर, ठीक है। तो ये हमारे पास लिटरेरी सोर्सेज होंगे। उसके अलावा आर्कियोलॉजिक्स में हमारे पास क्या क्या होगा? हमारे पास इंस्क्रिप्शंस होंगे, हमारे पास टेम्पल्स होंगे या आर्किटेक्चर्स होंगे, राइट। हमारे पास केव टेम्पल भी हो सकते हैं, स्ट्रक्चरल टेम्पल्स भी होंगे, ठीक है। उसके अलावा हमारे पास न्यूमिस्मेटिक्स में भी हम देखेंगे हमें क्या मिलता है। तो सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री पर हमें खासा ध्यान रखना ही होता है, ये तो आप लोग जानते ही हैं, है ना। सो थर्ड सेंचुरी बीसी से थर्ड सेंचुरी एडी संगम एज, और फिर थर्ड सेंचुरी एडी से sixth century, almost six century तक जो है वो कालभराज ने दक्षिण भारत पर डोमिनेट किया। इसी सेम पीरियड में जो डेक्कन वाला रीजन है, यहाँ पर सतवाहनों के बाद वक्टके जो है वो एक्टिव थे, और फिर वक्टकों के बाद धीरे धीरे वक्टकों की जगह किसने ली? चालुक्यों ने, ठीक है। Thereafter the Pallavas who were feudatories of Satavahana established their kingdom in Tondai Mandalam with its capital at Kanchipuram. देखिए मैंने आपको बोला था ना कि मंडलम वर्ड जो है वो किसके लिए इस्तेमाल होगा, वता, मंडलम हो गया, पाड़ी हो गया, वाड़ी वर्ड, ये सब जो है वो प्रोविंस के लिए यूज होंगे, ठीक है। सो जो टोंडाई मंडलम है, ये जो रीजन है टोंडाई मंडलम, ये पहले सतवाहनों के फ्यूडेटरी हैं Pallav, देख रहे हैं आप। तो सतवाहनों के फ्यूडेटरी से लेकर, यानी कि ये सतवाहनों के बाद, वक्टकों के बाद, कालभरों के अंडर भी जो है ये कहीं ना कहीं कुछ पॉलिटिकल एक्टिविटी इनकी चलती रही, ठीक है। लेकिन बड़ी डायनेस्टी के रूप में कब एस्टेब्लिश हुए ये?
वही देखते हैं, राइट। सो आपको ध्यान रखना है, कांचीपुरम पल्लवों के साथ आपको जोड़ना है और सतवाहनों के समय से ही सतवाहनों के फीडेटरी है, दैट मीन्स ये तभी से ही एक्टिव है, ठीक है। अब इस मैप में देखिएगा, लेटर गुप्ता पीरियड 590 एडी तक आते आते Pallav जो है वो धीरे धीरे डेवलप हो जाएँगे, ठीक है। और पल्लवों के साथ कंपटीशन में कौन आ जाएँगे? चालुक्य, है ना। वक्टकों के खत्म होने के बाद वक्टकों की जगह लेंगे चालुक्य और नीचे जो है वो कालभरों की जगह लेंगे कौन? Pallav. और चेर पांड्या चोल जो है वो चोल मतलब पल्लवों के फ्यूडेटरी बनके बहुत छोटी सी शक्ति बनकर रह रहे हैं। अब आगे देखते हैं, अब ये इवेंचुअली पल्लवों ने अपनी शक्ति और चालुक्यों के साथ कॉन्फ्लिक्ट के साथ जो है वो तुंगभद्रा को अपने बीच में बॉर्डर बनाया, चालुक्य और पल्लवों के बीच में, ठीक है। तुंगभद्रा रिवर जो है वो नेचुरल बॉर्डर बनी। उसके अलावा अब Pallav और चालुक्यों के लिए, चालुक्यों के बीच में जो है वो ऑब्वियसली कॉन्फ्लिक्ट चलता रहा, राइट। दोनों क्या सोच रहे हैं, Pallav उनकी कैपिटल को खत्म करते हैं और चालुक्य पल्लवों की कैपिटल को लूटते हैं। यही हमें बार बार कॉन्फ्लिक्ट नजर आएगा, कैपिटल लूटी एक दूसरे की इन्होंने। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ पर चालुक्य देखिए, पल्लवों की कोशिश क्या है, चालुक्यों के पास east west coast east coast आ गया, ठीक है। सेम पल्लवों की भी यही कोशिश है कि ईस्ट कोस्ट वेस्ट कोस्ट हमारे पास हो, लेकिन चालुक्य ऐसा होने नहीं दे रहे, है ना। चालुक्य पॉलिटिकल शक्ति पल्लवों की क्यों कमजोर करना चाहते हैं, क्योंकि अगर पल्लवों के पास वेस्ट कोस्ट आ गया तो अब अरब लोग, अरबी लोग गुजरात से, ठीक है, या उसके अलावा मतलब समझ रहे हैं कोस्ट लाइन है तो हर जगह ट्रेड करेंगे। अब वो अरब से भी करेंगे, फारस से भी करेंगे, अफ्रीका से भी करेंगे, राइट, जो कि चालुक्य होने नहीं देना चाहते, क्योंकि अगर कंपटीशन आ गया है ना, चालुक्य ये चाहते हैं ना कि ट्रेड पर मोनोपोली हमारी बनी रहे, और अगर Pallav कंपटीशन लेकर आ जाएँगे तो उनको रेट अपने कम करने पड़ेंगे, तो ट्रेड वहां पर घट जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, the Pallav issued their earlier, अब ये है सोर्स ऑफ हिस्ट्री कि कहां से हमें पल्लवों के बारे में पता चल रहा है। तो Pallav issued their earlier inscription in Prakrit, Sanskrit. देखिए अब पल्लवों के साथ साथ लैंग्वेज डेवलपमेंट, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं सर लैंग्वेज डेवलपमेंट कैसे हुआ, मैं उनको जवाब देने से थोड़ा कतराता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि इवेंचुअली हम ये सारी चीज़ें सिलेबस में करेंगे तो वो समय से आगे भाग रहे होते हैं, पहुंचेंगे हम वहां धीरे धीरे। अब यहाँ पर देखिए पल्लवों की बात चल रही है, तो जब सतवाहनों के साथ, जब सतवाहनों के अंडर थे Pallav, तो उस समय से सतवाहनों के अंडर हैं जब Pallav, तो तब सबसे पहले वो प्राकृत में इशू कर रहे हैं अपने सारी डिक्रीज को या वर्ड या एडिक्ट्स को, ठीक है। अर्लियर इंस्क्रिप्शंस उनके प्राकृत में है। फिर सतवाहनों के साथ साथ जैसे जैसे संस्कृत लैंग्वेज का डेवलप होता है, Pallav भी धीरे धीरे संस्कृत की तरफ शिफ्ट होते हैं, ठीक है। और फिर धीरे धीरे Pallav जो है वो संस्कृत के अलावा तमिल लैंग्वेज को भी डेवलप करते हैं, राइट। सो प्राकृत से संस्कृत से तमिल का डेवलपमेंट, सो लैंग्वेज का डेवलपमेंट देख रहे हैं, लैंग्वेज में प्रोसेस ऑफ चेंज क्या है, Pallav प्राकृत से संस्कृत से तमिल, ठीक है।
Prakrit and Sanskrit because of their Satavahan connection and also patronized Brahmanism. So पल्लवों ने पैट्रोनाइज किसको किया? ब्राह्मणिज्म को। दैट मीन्स पल्लवों में हमें या तो शैवाइट रूलर नजर आएंगे या तो वैष्णवाइट रूलर नजर आएंगे, ठीक है। लेकिन स्टिल वो जैन और बुद्धिज्म की तरफ टॉलरेंट होंगे। जवाब आपको पता है, क्योंकि साउथ ईस्ट एशिया के साथ ट्रेड करना है तो बुद्धिस्ट को पैट्रोनाइज करके रखना पड़ेगा, श्रीलंका के साथ, बंगाल के साथ ट्रेड करना है तो बुद्धिस्ट को पैट्रोनाइज करके रखना पड़ेगा। और अपनी ही पॉपुलेशन में जो ट्रेड गिल्ड्स हैं वो वन थर्ड जो है वो किसके हाथ में है? जैन पॉपुलेशन के हाथ में है। सो जैन पॉपुलेशन वन थर्ड है जो कि ट्रेड कर रही है, जो कि वैश्य वर्ण में है, ठीक है। मतलब जैन तो वर्ण व्यवस्था से बाहर ही हो गए ना, लेकिन जो ब्राह्मण जो वर्ण व्यवस्था मानते हैं उनके लिए तो वो वैश्य वर्ण में ही हुए, ठीक है। तो वन थर्ड पॉपुलेशन जैन की है तो जैन को भी अपने संभाल के रखना पड़ेगा, but they were predominantly Shaivite और वैष्णवाइट। हम देखेंगे कि कौन सा शासक पल्लवों का शैवाइट है और कौन सा जो है वो वैष्णवाइट है, right. Their rule, rule continued till Tondai Mandalam was captured and annexed by Imperial Chola. अब ये मुझे तुरंत कमेंट में बताएंगे कि किस चोल शासक ने टोंडाई मंडलम को कैप्चर करके पल्लवों के रेन को खत्म किया। Give me this answer quickly in comments. In the beginning of tenth century. उसके अलावा तेलुगु, तमिल और संस्कृत वर द मेन लैंग्वेजेस। देखिएगा, संस्कृत, तेलुगु और तमिल प्रेजेंट डे पल्लवों का जो एम्पायर है वो प्रेजेंट डे किसके राज्य में फैला हुआ है, ठीक है। सो नॉर्दर्न हिस्सा तमिलनाडु का, सदर्न हिस्सा आंध्र प्रदेश का, उसके अलावा कर्नाटका का सदर्न हिस्सा, और हद मार के जो है वो कुछ हिस्सा केरला का भी, कुछ बहुत बहुत हल्का हिस्सा कुछ समय तक केरला तक का रहा, लेकिन ये उनकी स्ट्रांग होल्ड है, इतना हिस्सा उनकी स्ट्रांग होल्ड है, ठीक है, जिसमें से खास तौर पे southern Andhra Pradesh and northern Tamil Nadu. So यहां पर कौन कौन सी लैंग्वेज जो है वो स्ट्रांग रहेगी? सो तमिलनाडु में तमिल, सदर्न आंध्र प्रदेश में तेलुगु और संस्कृत, इसलिए क्योंकि सतवाहनों से कनेक्शन इनका रहा है और तभी से ही जो एलीट है, जो प्रीस्टली क्लास है, उसकी लैंग्वेज जो है वो संस्कृत रही है। नॉर्थ से, समझ रहे हैं आप, जहां पर आर्यव्रत वाला जो रीजन है वहां से सत-, सतवाहनों के पास आई संस्कृत और सतवाहनों से पल्लवों के पास पहुंची संस्कृत। अदरवाइज सबसे पहले जो इंस्क्रिप्शन है पल्लवों के वो प्राकृत में थे, सतवाहनों से संस्कृत जो है वो पल्लवों के पास आई। फिर धीरे धीरे तमिल और तेलुगु जो है वो वहां की नेटिव लैंग्वेजेस हैं, वो भी धीरे धीरे डेवलप होती गई। पोएट तमिल और तेलुगु पोएट डेवलप होते गए, जिनको पल्लवों ने एज वेल एज पल्लवों के बाद इंपीरियल चोलों ने भी पैट्रोनाइज किया। या उससे पहले संगम एज में भी हमें तमिल और तेलुगु लिटरेचर डेवलप होता हुआ दिखा ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तेलुगु Telugu, Tamil and Sanskrit were the main languages, ध्यान रखेंगे आप, ठीक है। सो आई होप इस तरह अगर आप कहानी को कनेक्ट करते हैं तो कॉन्सेप्ट बिल्ड हो जाता है, कोई आपको ऐसा नहीं लगेगा कि हमें समझ नहीं आ रहा, हमें रटनी पड़ेंगी सारी चीज़ें। मुझे ऐसा लगता है कि मैंने वो बेसिक आपके अंदर डाल दिया है जिससे आप ये कनेक्ट कर सकते हैं लैंग्वेजेस को आप, है ना, कोई मुश्किल नहीं होगी आपको कनेक्ट करने में लैंग्वेजेस। नेक्स्ट देखिएगा, the Pallavas are known for their cultural development rather than political acumen, क्योंकि पल्लवों का एम्पायर इतना बड़ा नहीं है, चोलों का एम्पायर भी बड़ा था, उनका कल्चरल डेवलपमेंट भी काफी ज्यादा था। इसलिए जब हम चोलों की बात करते हैं तो इंपीरियल शब्द इस्तेमाल करते हैं उनके साथ कि वो इंपीरियल थे, क्योंकि चोलों ने पल्लवों को निकला, चेरों को, पांड्या को, श्रीलंका को, ऊपर कलिंग मतलब गंगा तक जो है वो उन्होंने जीता, राष्ट्रकूटों से काफी रीजन उन्होंने छीन लिया, साउथ ईस्ट एशिया तक उनका इन्फ्लुएंस था, बंगाल तक उनका इन्फ्लुएंस था, इसलिए हमने उनको कहा कि वो इंपीरियल हैं, है ना। वेराज पल्लवास जो है वो कल्चरल डेवलपमेंट पे ज्यादा ध्यान, दैट मीन्स हमें आर्किटेक्चर डेवलप होता हुआ नजर आएगा और एक स्पेशल तरीके का नया आर्किटेक्चर डेवलप कर देंगे Pallav, जिसको हम कहेंगे द्रविड़ स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर, ठीक है। उसके अलावा ये पेट्रोनाइज करेंगे कई पोइट्स को, तो हमें कई संस्कृत, तमिल और तेलुगु जो है वो पोइट्स भी देखने को मिलेंगे। कहां से निकलते हुए? Pallav एम्पायर, Pallav dynasties से, राइट। सो आइए देखते हैं, इन सब के बारे में जिक्र करेंगे। Gifts of lands were frequently given to gods and Brahmins. अब यहां पर देखिए, मैंने बोला ना सतवाहनों के फ्यूडेटरी हैं ये, और लैंड ग्रांट का सिस्टम जो है वो सतवाहनों से ही शुरू होता है दक्षिण भारत में। तो पल्लवों के एडमिनिस्ट्रेशन का भी एक बहुत बड़ा हिस्सा था लैंड ग्रांट्स। दैट मीन्स हमें इससे पता चलता है कि बहुत सारे हमें टेम्पल्स डेवलप होते हुए नजर आएंगे, ब्राह्मणों को उन टेम्पल्स को चलाने के लिए लैंड ग्रांट्स दिए जाएंगे, उनको मतलब टैक्स इकट्ठा करने के लिए जो है वो गांव वगैरह दिए जाएंगे। उसके अलावा वैदिक सेक्रीफाइसेस, अश्वमेध जो है वो चालू रहेगा यहाँ पर। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्या वैदिक सेक्रीफाइसेस को Pallav कंटिन्यू करते हैं? तो बिल्कुल जी हाँ, वैदिक सेक्रीफाइसेस। तो ये कहां से आया वैदिक सेक्रीफाइसेस वाला जो ट्रेंड है, कहां से आया? क्योंकि गुप्तों के पड़ोसी रहे सतवाहन और सतवाहनों के पड़ोसी रहे कौन? या गुप्तों के अलावा इस तरह कहा जाए कि मगध एम्पायर के या मगधी जितनी भी शक्तियां हैं पॉलिटिकल, उनके पड़ोसी रहे सतवाहन, तो उन्होंने वहां से संस्कृत या इस सारे जो है कल्चर को अडॉप्ट किया और फिर नीचे पल्लवों तक पहुंचा, ठीक है। तो अश्वमेध जो है वो यज्ञ हमें देखने देखने को मिला है कि Pallav शासकों ने भी कराया। किसने करवाया आगे आएगा सब्सिक्वेंटली देखिएगा। For writing purposes one of its, one of its own kind southern Brahmi script, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सदर्न ब्राह्मी स्क्रिप्ट। अब ब्राह्मी स्क्रिप्ट से जो है वो हमारी प्रोटो, अ, नागरी और फिर नागरी और देवनागरी डेवलप होती हुई हमें दिखती हैं, ठीक है। ब्राह्मी की ही सिस्टर जो है वो खरोष्टी को भी कहा जाता है, ये वही इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस के ही डिसेंडेंट्स हैं, ठीक है। सो मतलब माना जा सकता है कि मतलब बहुत इरेगुलर सी कनेक्शन है कि आर्काई जो आर्मेइक आर्मेनियक जो स्क्रिप्ट है वहां से ब्राह्मी का डेवलपमेंट हुआ है। लेकिन आगे ऑप्शनल में जब मैं आपको पढ़ाऊंगा, स्क्रिप्ट्स के बारे में समझाऊंगा, तो वहां पर डिटेल में जिक्र करेंगे, ठीक है। लेकिन दक्षिण भारत में Pallav ने जो है वो सदर्न ब्राह्मी स्क्रिप्ट डेवलप करी उन्होंने, ठीक है। The Pallav ruled in modern regions of Andhra Pradesh, northern Tamil Nadu and parts of southern Karnataka. तो ये मैंने आपको बोला ही, सदर्न आंध्र प्रदेश, ठीक है, नॉर्दर्न तमिलनाडु, सदर्न कर्नाटका, ये इनका स्ट्रांग होल्ड का रीजन था। आगे देखते हैं। सो, लेकिन हमें कहीं ना कहीं चालुक्यों के रीजन तक ये घुसते हुए नजर आएंगे, ठीक है। चालुक्यों की सिटीज तक भी, मतलब सिटीज को लूटते हुए पाएंगे हम किन्हें, मतलब चालुक्य की सिटीज को खत्म करते हुए मिलेंगे हमें Pallav शासक। देखेंगे आगे उनका जिक्र करेंगे। सो these वर, देख रहे हैं आप, southern Andhra Pradesh, northern Tamil Nadu and southern Karnataka वाला रीजन। लेकिन ये टेम्पररी था, कुछ रीजन जो है वो सदर्न कर्नाटका का रहा पल्लवों के अंडर। अब देखते हैं पॉलिटिकल हिस्ट्री। पॉलिटिकल हिस्ट्री में यानी कि हम शासक देखेंगे कि कौन-कौन जो है वो इंपॉर्टेंट रूलर्स रहे और उनसे रिलेटेड पॉलिटिकल हिस्ट्री के क्या-क्या पॉइंट्स हम जोड़ सकते हैं, जहां से हमारे पास पॉलिटिकल हिस्ट्री के क्वेश्चन तो बनेंगे ही, साथ ही साथ क्रोनोलॉजी के क्वेश्चन भी बनते हैं, ठीक है। साथ ही साथ साइट के क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे हमें, और सोर्स ऑफ हिस्ट्री तो देखेंगे कि ऐसा कहां लिखा है कि किस शासक ने क्या किया, ठीक है। पहला पॉइंट देखिएगा, the early Pallava rulers from 250 CE to 350 CE issued their charters in Prakrit. शुरुआती Pallav रूलर यानी कि जो सतवाहनों के, फिर वक्त सतवाहनों के जो फ्यूडेटरीज रहे, फिर वक्टकों के जो फ्यूडेटरीज रहे, उन्होंने प्राकृत भाषा में क्या किया, अपने जो भी इशू था उनका प्राकृत भाषा में था, ठीक है। Next, important rulers among them were, और ये शुरुआती पल्लवों में इंपॉर्टेंट रूलर कौन कौन से हैं? शिवा स्कंद, शिवा स्कंद वर्मन या विजया स्कंद वर्मन। देख रहे हैं आप, शिवा वर्ड आ रहा है, that means हमें पता चल रहा है कि ये शैवाइट है। तो जो शुरुआती Pallav रूलर्स हैं वो शैवाइट निकल के आ रहे हैं। शिवा स्कंद वर्मन, और वर्मन टाइटल लग रहा है, वर्मन जो है वो सफिक्स लग रहा है उनके नाम के साथ, ध्यान रखेंगे सफिक्स पर सवाल पूछ लेता है UPSC, राइट। और दूसरा देख रहे हैं आप विजया स्कंद वर्मन, विजया स्कंदा और वर्मन, ये तीन जो हैं वो, मतलब आप ये देख रहे हैं स्कंदा और वर्मन जो है वो ये नाम के साथ टाइटल जुड़ रहे हैं। शिवा और विजया जो है वो आप मान सकते हैं उनके नाम है, ठीक है। Shiva Skanda Varman was perhaps the greatest among the early Pallava rulers who ruled probably in the beginning of 4th century CE. So शुरुआती रूलर्स में सबसे स्ट्रांग कौन है? शिवा स्कंद वर्मन, ध्यान रखेंगे इनका नाम। द सेकेंड लाइन ऑफ, उसके बाद देखिए पता है क्या, हिस्ट्री जो है वो हमारे पास इट्स एंड बिट्स में है, ठीक है, टुकड़ों टुकड़ों में हिस्ट्री है। तो हमने कैसे कंस्ट्रक्ट किया है कि शुरुआती Pallav रूलर्स जो कि फ्यूडेटरीज हैं बड़ी शक्तियों के, ठीक है, तो उसमें से कौन कौन सा है? शिवा स्कंद वर्मन और विजय स्कंद वर्मन, जिसमें इंपॉर्टेंट है Shiva Skanda Varman, and they issued their inscriptions in Prakrit, और हमें उन प्राकृत इंस्क्रिप्शन से उनके बारे में जानकारी मिलती है। So the source of history वो आ गया हमारे पास। The second line of Pallav ruler कौन कौन से हैं देखिए, रूल्ड बिटवीन 350 से 550, जब कालभराज जो है वो एक्टिव थे, and issued their charters in Sanskrit. अब यहाँ पर जो है वो संस्कृत में इशू कर रहे हैं वो अपने चार्टर्स को। सो देख रहे हैं आप, प्राकृत से संस्कृत में आ गया बदलाव। The most important ruler of this line was Vishnu Gopa या गुप्ता, गुप्ता, सॉरी गुप्ता नहीं होगा, Vishnu Gopa, who was defeated by Samudragupta during his South Indian expedition. ये पॉइंट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये हमारा सेकंड फेज ऑफ क्या है, Pallav रूलर्स है, जिसमें विष्णु गोपा क्या है, Pallav रूलर है जिसको समुद्रगुप्त ने हराया है। तो समुद्रगुप्त का मुझे आप बताएँगे कि किस इंस्क्रिप्शन में समुद्रगुप्त के सदन या जो साउथ ईस्टर्न रीजन जो एक्सपीडिशन उसने किया है वहाँ पर शासकों को हराया, उसके बारे में कांचीपुरम के शासक का जिक्र आता है, किसका? विष्णु गोपा का, ध्यान रहेगा। The rulers of third line of the third line ruled from 575 to their ultimate fall in the 9th century and they issued their charter in both Sanskrit and Tamil. Third कौन सा है? अंत में नाइन्थ सेंचुरी में चोलों ने उनको हराया, ठीक है, और उनके एम्पायर को एब्जॉर्ब कर लिया अपने अंदर। वो जो थर्ड लाइन ऑफ रूलर है वो 575 से नाइन्थ सेंचुरी तक उन्होंने रूल किया। तो ये तीन लाइन ऑफ रूलर हैं। सबसे पहले हमारे वो स्कंद वर्मन जिनके साथ नाम लग रहा है, ठीक है। उसके बाद विष्णु गोपा जो है वो सेकंड लाइन ऑफ रूलर में से हमारे पास एक शासक का नाम आता है विष्णु गोपा, क्योंकि वो समुद्रगुप्त का कंटेम्प्रेरी है, समुद्रगुप्त ने उसको हराया और फिर रीइंस्टेट भी कर दिया और अपना फ्यूडेटरी बनाया उसने उसे। और फिर लास्ट में हमारे पास फाइनल रूलर्स हैं। अब जो ये थर्ड लाइन ऑफ रूलर्स है ना, इनके बारे में हमें स्टडी करना होता है, थर्ड लाइन ऑफ रूलर्स के बारे में, ठीक है, जिसमें से Simha Vishnu was the first ruler of this line. जो थर्ड लाइन ऑफ रूलर है जिसको हम स्टडी करते हैं, जिसमें महेंद्र वर्मन वगैरह के बारे में हम पढ़ते हैं, नरसिम्हा वर्मन के बारे में, वो हमारे थर्ड लाइन ऑफ रूलर्स हैं। उसमें से सिम्हा विष्णु ने इन थर्ड लाइन ऑफ रूलर, मतलब सिम्हा विष्णु जो है वो पहला रूलर है। He destroyed Kalabhras and firmly established the Pallav rule in Tondai Mandalam. ये थर्ड लाइन ऑफ रूलर कैसे डेवलप हुए? इन्होंने कालभराज को हराया फाइनली और टोंडाई मंडलम में अपने आप को एक प्रॉपर डायनेस्टी के रूप में एस्टेब्लिश किया। किसके अंडर? सिम्हा विष्णु के अंदर। तो आप ध्यान रखेंगे सिम्हा विष्णु ने किसको हराया? कालभरा शासकों को। He also defeated Cholas, Ceylon and extended Pallav territory from Krishna to Kaveri. उसके अलावा बहुत छोटी से कैपेसिटी में चोल हैं, श्रीलंकन्स को हराया और कृष्णा से कावेरी तक जो है वो एक्सपेंड किया, यानी काफी जो पल्लवों का रीजन है एक्चुअली, ठीक है, वहाँ तक पल्लवों को एक्सपेंड किया, मतलब जो उनका कोर रीजन है। As he was the patron of great poet Bharavi, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सिम्हा विष्णु के साथ आप पोएट भारवी को जोड़ेंगे। He possibly took the first step to convert the place to a great centre of Pallava art. बहुत इंपॉर्टेंट। भारवी को किसने पैट्रनाइज किया है? सिम्हा विष्णु, जिसने कालभरास को हराकर पल्लवों को एस्टेब्लिश किया कांचीपुरम में। अदर ग्रेट पल्लवा रूलर कौन कौन से हैं? महेंद्र वर्मन, नरसिम्हा, नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट और नरसिम्हा वर्मन सेकंड, जिनके बारे में आज हम आगे पढ़ेंगे। One of the distinct feature of Pallava dynasty was perennial war with Chalukyas. अब पल्लवों और चालुक्यों के बारे में हमें क्या पढ़ना है कि Pallav और चालुक्य आपस में लड़ते रहेंगे। फिर पल्लवों के बाद कौन आएंगे? इधर चोल लेंगे इनकी जगह। चालुक्यों के बाद कौन आएंगे? राष्ट्रकूट। फिर राष्ट्रकूट और चोल भी आपस में लड़ेंगे, ठीक है। फिर होयसला ककत्ते आपस में लड़ेंगे। तो पॉइंट क्या है? पॉइंट ये है कि दक्कन की शक्तियां आपस में लड़ रही हैं। क्यों लड़ रही हैं? क्योंकि ट्रेड उनको अपने कंट्रोल में चाहिए। ट्रेड कौन सा? West coast, east coast as well as जो सबसे ज्यादा प्रोड्यूसिंग रीजन है दक्कन का, वो उनको अपने कंट्रोल में चाहिए। और जब कंट्रोल में आ जाता है तब वो क्या करते हैं? तब वो सिटी एस्टेब्लिश करते हैं और उसमें मंदिर बनाते हैं बड़े-बड़े भव्य, ठीक है। तो ये पैटर्न हमें दक्षिण भारत के राज्यों में देखने को मिल रहा है, राइट। ये पैटर्न पहचाना सीखिए, इन्हीं पैटर्न्स के दम पर आप आंसर लिख सकेंगे, ठीक है। नाउ पेरिनियल, पेरिनियल वॉर यानी कि लगभग एक सेंचुरी तक वॉर चलती ही रही है ना। पेरिनियल का मतलब क्या होता है? जो सदाबहार है। With Chalukyas in early part and with the Rashtrakutas in the later part of the rule of Pallava Empire. So जब पहले तो चालुक्य से लड़ते रहे, फिर चालुक्यों को रिप्लेस किया जब राष्ट्रकूटों ने, तब वो राष्ट्रकूटों से लड़ते रहे, और फिर फाइनली चोलों ने चालुक्य, अ, पल्लवों को हटा दिया, अब चोल राष्ट्रकूटों से लड़ रहे हैं। सो that means ये, इसका मतलब ये है कि पेनिनसुलर इंडिया में, पेनिनसुलर इंडिया में जो सेंट्रल इंडिया की शक्ति है वो सदर्न इंडिया की शक्ति से लड़ती रहेगी, जो नॉर्थ इंडिया की शक्ति है वो सेंट्रल इंडिया की शक्ति से लड़ती रहेगी। तो कॉन्फ्लिक्ट तो है ही रीजन्स के बीच में, और कॉन्फ्लिक्ट क्या है? इन ट्रेड रूट्स को सिक्योर करने का, नेचुरल रिसोर्सेज को सिक्योर करने का, इंपॉर्टेंट trade cities, trade guilds को अपने हाथ में रखने का, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट शासक देखते हैं महेंद्र वर्मन। सो सिम्हा वर्मन के बाद अगले इंपॉर्टेंट शासक जो third line of Pallava rulers हैं जिनके बारे में हम स्टडी करते हैं वो है महेंद्र वर्मन। देखिएगा, it was during his reign that the Chalukyas, Chalukya Pallava rivalry began and lasted for a, for nearly a century. So Mahendra Varman से हमें जो है वो चालुक्य और पल्लवों के बीच में लड़ाई होती हुई नजर आएगी। कहां से पता चल रहा है? सोर्स ऑफ हिस्ट्री क्या है? सोर्स ऑफ हिस्ट्री है आयोल इंस्क्रिप्शन।
अब ये जो आयोल इंस्क्रिप्शन है ना, ये केवल एक शासक द्वारा नहीं बनाया गया या केवल चालुक्य द्वारा नहीं लिखा गया। चालुक्य से जो पहले थे, वकटके थे, सतवाहन थे, उन्होंने भी यहाँ पर कुछ ना कुछ अपना इनपुट दिया है। कदम्ब थे, कदम्बों ने भी कुछ ना कुछ इनपुट दिया है, ठीक है। चालुक्यों के बाद राष्ट्रकूट आएंगे तो उन्होंने भी कुछ ना कुछ यहाँ पर मंदिर बनवाए, इंस्क्रिप्शन छपवाए। तो आयोल जो इंस्क्रिप्शन है एक्चुअली ये कॉम्प्लेक्स है बहुत बड़ा, ठीक है, ध्यान रखेंगे, किसी एक शासक के साथ जोड़ मत बैठिएगा आप इसे। Gives a vivid picture about this conflict. So Aihole inscription से हमें चालुक्य शासक, सॉरी Pallav शासक महेंद्र वर्मन वर्सेस चालुक्य शासक पुलकेशिन सेकंड का कॉन्फ्लिक्ट नजर आता है। चालुक्य किंग पुलकेशिन सेकंड वही चालुक्य किंग है जिन्होंने हर्षवर्धन को दक्षिण मतलब सेंट्रल इंडिया में एंटर करने से या नर्मदा को पार करने से रोका, ठीक है। तो इस मैप में आप देख रहे हैं, यहां कहीं मैप दिखाया था मैंने आपको, देखिएगा ये है हर्षवर्धना। तो हर्षवर्धना का, हर्षवर्धना जो है वो मैत्राक्ष को जीतेगा, लेकिन दक्षिण भारत में नर्मदा, चालुक्य और वर्धना के एम्पायर के बीच में क्या बन जाएगी, boundary, right. So Chalukya king ऊपर से हर्षवर्धना को रोक रहा है और इधर कांचीपुरम को तहस नहस करने के चक्करों में है वो, क्यों? ताकि उसका east west coast east coast का ट्रेड जो है वो सिक्योर रहे, ठीक है। और नॉर्थ से साउथ तक अगर कोई ट्रेड करना चाहता है तो वो भी टोल बैठकर खाए कौन, चालुक्य रूलर, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है ना, इस तरह आप इकोनॉमी से इन कॉन्सेप्ट्स को जोड़ेंगे, फायदा रहेगा आपका। Now Chalukya king Pulakeshin second marched against the Pallavas and captured northern part of their kingdom. कौन सा? वेंगी वाला रीजन। सो चालुक्य ने वेंगी वाला रीजन कैप्चर कर लिया और वहां पर जो है वो चालुक्य ऑफ वेंगी या ईस्टर्न चालुक्य जो है वो हमें डेवलप होते हुए नजर आते हैं। क्योंकि आप देखेंगे कि दो नदियों, कृष्णा और दो नदियों के बीच का ये रीजन है, है ना, देख रहे हैं आप, ये गोदावरी और कृष्णा के बीच का रीजन है, यानी कि बहुत ज्यादा जो है वो हाईली फर्टाइल है, as well as, as well as it provides important trade routes और और रिवर रूट्स भी प्रोवाइड करता है, जिससे ट्रेड आसान भी हो जाता है और डिफेंस भी अच्छा लगता है यहाँ पर, ठीक है। तो जब तक मतलब पल्लवों ने अगर वेंगी को कंट्रोल करने की कोशिश करी और अगर उन्होंने वेंगी वाला रीजन जीता तो चालुक्य ने उनसे छुड़वा लिया, अगर वेंगी वाला नहीं तो कृष्णा के दक्षिण वाला हिस्सा भी काफी उपजाऊ है, ठीक है, इसको भी चालुक्यों ने अपने कंट्रोल में ले लिया, पल्लवों से छीन लिया। किसने? पुलकेशिन सेकंड ने, ध्यान रखेंगे आप। Northern part of their kingdom through the later, though the latter could save the capital Kanchi from aggressive Chalukya king. तो ध्यान रखेंगे, क्या पुलकेशिन सेकंड ने कांची को लूटा? तो जवाब होगा आपका नहीं, पुलकेशिन सेकंड को, पुलकेशिन सेकंड ने कांची को नहीं लूटा। कांचीपुरम सक्सेसिव आगे हम देखेंगे कि पुलकेशिन सेकंड के सक्सेसर जो हैं वो, वो आकर कांचीपुरम को लूटेंगे, लेकिन यहां पर हार गए, हार हो गई किसकी? महेंद्र वर्मन की। दैट मींस महेंद्र वर्मन के आप सक्सेसर जो हैं वो अब इस हार का बदला लेना चाहेंगे। Although Pallav inscription refers to the victory of Mahendra Varman at Pullalur, he was not able to recover the lost territory. अच्छा, अब Pallav इंस्क्रिप्शन जो है क्या कहते हैं कि एक हार के बाद जो है वो महेंद्र वर्मन चालुक्यों से जीता कहां पर, एट पुलालूर, लेकिन रीजन नहीं छुड़वा सका। Mahendra Varman first was follower of Jainism, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। किसको पैट्रोनाइज किया इसने? इसने जैन धर्म को फॉलो किया। In early part of his career, he was converted to Shaivism by influence of Shaiva saint Thirunavukkarasar, या जिनको अप्पार के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट एक तमिल शैवा सेंट हैं, कौन? थिरुनावुक्कारसर, जिसने महेंद्र वर्मन को जैनिज्म से शैविज्म में कन्वर्ट किया, ठीक है। तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट बन रहा है कि अप्पार ने महेंद्र वर्मन को जैनिज्म से शैविज्म में कन्वर्ट किया, और फिर ऐसा करने के बाद उसने क्या बनाया? Obviously he made a temple at Tiruvadi, ठीक है। शिव टेम्पल जो है वो बिल्ड किया किसने? महेंद्र वर्मन ने तिरुवाड़ी में। He assumed a number of titles, so ये बहुत इंपॉर्टेंट है, शासक के साथ जुड़ा हुआ मंदिर। सो महेंद्र वर्मन फर्स्ट के साथ तिरुवाड़ी किस ओकेजन में? जब वो शैविज्म में कन्वर्ट हुआ, किसने किया? अप्पार ने। अप्पार कौन है? एक, एक क्या है? शैव सेंट है, सेंट है मतलब, है ना। He assumed a number of titles like Gunabhara, Satyasandha, Chetakari, builder of temples. उसके अलावा चित्रकरपुली, विचित्र, विचित्र चित्त और मत विलासा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, खास तौर पे चित्रकरापुली क्योंकि पेंटिंग करने का बहुत शौक था महेंद्र वर्मन को, ठीक है। विचित्र चिता, उसके अलावा चित्रकरी यानी कि उसने मंदिर बनवाए, उसके अलावा मत विलासा, मैं आगे बताऊंगा मत विलास क्या है, ठीक है। सो ये सारे टाइटल्स जो हैं वो महेंद्र वर्मन के साथ जुड़ते हुए आपको नजर आएंगे। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इन पर ध्यान देना है, ठीक है। और इन पर सवाल बन सकता है कि ये टाइटल्स किस शासक के साथ जुड़े हैं, खास तौर पे विचित्र चित्त, चित्रकारपुली और चित्रकारी, मत विलास, गुण भरा, ये सारे ही टाइटल ऑलमोस्ट इंपॉर्टेंट है, है ना। He was great builder of cave temples. अब यहां पर Pallav आर्किटेक्चर में केव टेम्पल्स बनाने की शुरुआत किसने करी है? महेंद्र वर्मन प्रथम ने, ठीक है, ध्यान देंगे आप। The Mandagapattu inscription hails him as Vichitra Chitta, ठीक है, क्यों? क्योंकि मंगाल पट्टू में उसने जो है वो केव पेंटिंग या केव जो है वो मतलब, अ, क्या बोलते हैं, टेम्पल जो है वो डेवलप कराए, इसलिए उसको विचित्र चित्त कहा गया वहां पर। Who constructed a temple for Brahma, Vishnu और शिव। उसमें एक मंडप है और अंदर जो है वो तीन गर्भगृह हैं, for each, right. Brahma, Vishnu और शिव तीनों के लिए एक एक गर्भगृह है कहां पर? मंडागापट्टू में, जिसके लिए उसे विचित्र चित्त कहा गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है। Without the use of bricks, timber, इसलिए कहा गया है क्योंकि ब्रिक्स नहीं है, उसमें लकड़ी नहीं इस्तेमाल हुई, क्योंकि वो रॉक कट है ना, केव को काट कर बनाया गया है। His rock cut temples are found in number of places like Vallam, Mahendravadi. Mahendravadi is a city established by, आज तो विलेज के लेवल का रह गया, लेकिन तब एक फोर्टिफाइड, एक फोर्टिफाइड मतलब सेटलमेंट थी महेंद्रवाड़ी के नाम से, महेंद्र वर्मन ने एस्टेब्लिश करी है। उसके अलावा दल्लवनूर, Pallav राम और मंडागपट्टू एंड त्रिचिरापल्ली, यहाँ पर सब, इन सब में क्या है, केव या आप इस तरह कहें कि रॉक कट जो है वो टेम्पल्स हमें देखने को मिलते हैं। तो पल्लवों में रॉक कट टेम्पल किसने बनवाने शुरू किए? महेंद्र वर्मन ने। उसने रॉक कट टेम्पल बनाया, इसीलिए उसको टाइटल क्या दिया गया है, विचित्र चित्ता, कि ये कैसा मंदिर बना दिया उसने, ये कैसा विचित्र मंदिर बना दिया जिसमें ना ही ईंटें यूज हुई, ना ही लकड़ी यूज हुई, ना ही मेटल यूज हुआ, ना ही मोर्टार यूज हुआ, ठीक है, फिर भी मंदिर बन गया, right. He had also authored Sanskrit work, एक उसका नाट, एक उसका नाटक है, एक प्ले है, मत विलास परहसनम, ठीक है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। ये मत विलास परहसनम जो है वो एक मतलब सेटायर है, एक मतलब सेटायर के रूप में एस्टेब्लिश किया गया है इसे कि जितने भी श्रवणिक जो धर्म है, मतलब हेटेरोडॉक्स सेक्ट जो है, जैनिज्म, बुद्धिज्म, उनके ऊपर, ठीक है। His title चित्र, और यहां से उसको मतविलास जो है वो टाइटल मिलता है इस प्ले से। His title Chitra Karapuli reveals his talents in painting. Painting में बहुत तेज था तो उसके लिए चित्र करापुली जो है वो टाइटल है। He also regarded as an expert in music. ये कहां से मिल रहा है हमें एक्सपर्ट इन म्यूजिक जो है वो एक इंस्क्रिप्शन से हमें, म्यूजिक इंस्क्रिप्शन कहां पर, कुद्दू माइन मलाई। सो ये ना इन जनरल पल्लवों के बारे में कह रहा है कि वो म्यूजिक को पेट्रोनाइज करते थे क्योंकि उनका शासक और सबसे मतलब वन ऑफ द इंपॉर्टेंट शासक पल्लवों का खुद जो है वो म्यूजिक बजाने में और कई इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में, वीणा वगैरह इन सब जो मतलब मतलब स्ट्रिंग इंस्ट्रूमेंट्स और पाइप इंस्ट्रूमेंट्स, इन सब के बारे में जानकारी हमें कहाँ मिल रही है, कुद्दू माइन मलाई जो है वो इंस्क्रिप्शंस हैं, ठीक है, जिन पे नाम लिखा है महेंद्र वर्मन जो है वो एक एक्सपर्ट था म्यूजिक में। Again a very important source of history, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख रहे हैं आप। सो, इस तरह हमारे जो है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जुड़ते जाएंगे, ठीक है। टाइटल क्यों जुड़ा हुआ है, कहाँ कहाँ पर उसने क्या क्या बनवाया, right. He also built famous city of Mahendravati या महेंद्रवाड़ी भी कह सकते हैं, महेंद्र पाड़ी भी लिखा हो सकता है कहीं पे, महेंद्र नाडु भी लिखा हो सकता है, क्योंकि ऑल ऑफ दीज वर्ड्स मतलब शो की एक फोर्टिफाइड सेटलमेंट या एक सेटलमेंट के लिए वर्ड यूज होता है, ठीक है। ग्रेट वाटर रिजर्वायर भी बनाया उसने, क्योंकि पेरिनियल नहीं है साउथ इंडिया की रिवर्स, तो जो भी इंपॉर्टेंट शासक है वो टैंक्स इरिगेशन के लिए किसी ना किसी तरीके का वाटर रिजर्वायर इस तरह की चीजें डेवलप करने की कोशिश करेगा। तो ये महेंद्रवाड़ी कहाँ है आपकी, प्रेजेंट डे तंजावुर के नजदीक है, राइट।
नेक्स्ट शासक आएगा आपका नरसिम्हा वर्मन। सो नरसिम्हा वर्मन को माना जाता है greatest king in Pallava dynasty. जो third phase of Pallava dynasty या Pallav rulers को हम देख रहे हैं, उसमें से ग्रेटेस्ट कौन है? नरसिम्हा वर्मन है। क्यों है ग्रेटेस्ट? क्योंकि चालुक्यों को हराया इसने, है ना। महेंद्र वर्मन चालुक्यों से हार गया, इसलिए ग्रेटेस्ट नहीं कहा उसे। The greatest of all Pallava kings Narasimha Varman, also known as Mamalla. क्यों? क्योंकि रेसलिंग का बहुत शौक था, मतलब अपेरेंटली इंस्क्रिप्शन से पता चलता है कि रेसलिंग का बहुत शौक था और अपने कोर्ट में अपने सैनिकों में जो इंपॉर्टेंट बड़े-बड़े रेसलर्स थे उनको ये हरा दिया करता था। तो हो सकता है कि शर्म करके भी जो है वो कुछ हार जाते हों, है ना। बट ममला का टाइटल मिला है नरसिम्हा वर्मन को, और इसी टाइटल पे उसने शहर भी बनाया है ममलापुरम, जो बाद में आज महाबलीपुरम के नाम से जाना जाता है, है ना। ये मल, मल शब्द जो है वो किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? कुश्ती के लिए, है ना, रेसलिंग के लिए मल किया जाता है। Under him, the power of Pallava dynasty reached its zenith. He wanted to avenge the defeat of his father and at the hands of Chalukyan ruler Pulakeshin II. His victory over Pulakeshin II in the Battle of Manimangalam near Kanchi is mentioned in Kuram copper plates. बहुत ही ज्यादा important source of history. Narasimha Varman की जीत पुलकेशिन सेकंड पर हुई, कहां से पता चल रहा है हमें? सो कुराम में जो कॉपर प्लेट इंस्क्रिप्शन आपको देखने को मिली होंगी, आगे मैं आपको दिखाऊंगा भी, मतलब कल्चर वाले पार्ट में, कि इस तरह जो है वो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे छल्लों में बंधे हुए हैं कुछ कॉपर प्लेट्स, राइट। तो वो कुराम नाम का स्थान है तमिलनाडु में, वहां से मिले हैं हमें, जिसमें हमें जानकारी मिलती है कि किस तरह नरसिम्हा वर्मन ने पुलकेशिन सेकंड को परास्त किया। कहां पर? मणिमंगलम। मणिमंगलम कहाँ है? कांची के नजदीक, ठीक है। सो आप देख रहे हैं पुलकेशिन सेकंड अब कांची तक जो है वो पहुंचने की कोशिश कर रहे थे और कांची को डिफेंड करते हुए उन्होंने हरा दिया किसको? नरसिम्हा वर्मन ने पुलकेशिन सेकंड को हरा दिया। The Pallava army pursued the retreating Chalukyan army, entered Chalukya territory and captured and destroyed their capital city of Vatapi. Kanchi के नजदीक Pallav, अ, चालुक्य पहुंचे, पल्लवों ने उन्हें हराया, उनका पीछा किया, उनकी कैपिटल तक गए, उनकी कैपिटल को ध्वस्त किया। और वतापी को हराने वाला अगर कोई शासक है तो आप ऑटोमेटिकली समझ गए उसके नाम के साथ क्या टाइटल जुड़ जाएगा, वतापी कोंडा, ठीक है। सो जैसे कि गंगाई कोंडा हमने चोल शासकों में देखा था, वहीं उसी तरह पल्लवों के साथ हमें क्या जुड़ता है, वतापी कोंडा नाम जुड़ता है, ठीक है। और नरसिम्हा वर्मन के साथ जुड़ेगा जिसने पुलकेशिन सेकंड को तो हराई लेकिन वतापी को भी उसने ध्वस्त किया, ठीक है। अब कैपिटल को खत्म करने का मतलब क्या है? उसने एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक सेंटर खत्म कर दिया। अब देखिए हमारे इतिहास में ना हमें बताया नहीं जाता, क्योंकि अंग्रेजों ने ना जो हमारा इतिहास रचा है कि हिंदू मुस्लिम्स को आपस में लड़ाते रहे। अब जब उसने वतापी को खत्म किया ना, पुल, पुलकेशिन सेकंड कैपिटल को, तो उसने यहाँ के मंदिरों को जो है वो तहस नहस भी किया होगा, ठीक है। अगर तोड़ा नहीं होगा तो उसने एटलीस्ट मंदिरों को लूटा जरूर होगा।
ठीक है, क्योंकि वो अपना इकोनॉमिक सिस्टम असर्ट करना चाहता है तो वो दूसरे का इकोनॉमिक सिस्टम खत्म करेगा। ठीक है, तो हमें कई जगहों पर जैसे चोलों ने पांडे और चेरों के मंदिरों को तोड़ा है और फिर उसके ऊपर अपने मंदिर एस्टेब्लिश किए हैं ना। अगर कोई शैवाइट रूलर है तो वो वैष्णवाइट मंदिरों को तोड़कर वहां पर शैवाइट मंदिर एस्टेब्लिश कर रहा है। तो ये पैटर्न मंदिरों को तोड़ना और उसके ऊपर अपने मंदिर एस्टेब्लिश करना, यानी कि इस तरह के सोशियो इकोनॉमिक पॉलिटिकल सेंटर्स को खत्म करना और अपना वहां पर सोशियो इकोनॉमिक सेंटर एस्टेब्लिश करना कोई नया ट्रेंड नहीं है। ये भारत में भी हो रहा था, ये क्रिश्चियनिटी में भी हो रहा था, ये इस्लाम में भी हो रहा था, मंगोल्स भी ऐसा कर रहे थे, चाइना में भी ऐसा हुआ है। तो ये कॉमन सेंस बनती है रूलर्स की कि इकोनॉमिक फ्लो अपनी साइड घुमाना है तो अपना इकोनॉमिक सेंटर वहां पर एस्टेब्लिश करा जाए। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस पॉइंट को। मतलब हमें एग्जाम्पल्स मिले हैं ऐसे, समझ रहे हैं आप, हमें एग्जाम्पल्स मिले हैं इस एक्टिविटी के, चोलों में भी मिले हैं और अभी पल्लवों में भी। Narasimha Varman assumed the title of Vatapi Konda और conqueror of Vatapi after defeating Pulakeshin second and destroying his capital Vatapi. ठीक है, The Pallavas established their supremacy over Deccan as far as Mysore country after this win. Narasimha Varman made a series of conquests against Chola, Cher, Kalabhras and the Pandyas. So अब दक्षिण में उसने चालुक्यों को हराया, जैसे ही चालुक्यों को हराया सो चोल, चेरा, पांड्या सब अलर्ट हो गए कि अगर इसने चालुक्यों को हरा दिया तो हमें भी हराएगा। तो ये दक्षिण में गया, चोल, चेरा, पांड्या जितने भी छोटे छोटे थे शासक सबको हराया और सबके जो है वो मतलब सबको अपना फ्यूडेटरी बनाया और उनको मजबूर किया कि टैक्स पे करें, ठीक है, ट्रिब्यूट पे करें। Another notable achievement of Narasimha Varman was the naval expedition to Sri Lanka. Sri Lanka तक गया नरसिम्हा वर्मन, सैलॉन के रीजन को जीता और अपना वहां पर भरोसेमंद व्यक्ति अपने दोस्त को रीइंस्टेट करके आया, ठीक है। He restored the throne to his friend and Sri Lankan prince Manavarman, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। ड्यूरिंग his reign Hiuen Tsang, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमें पल्लवों के बारे में जानकारी जो है वो ह्वेनसांग के ट्रेवलॉग से भी मिल रही है। So again another source of history is Hiuen Tsang visited Pallava capital Kanchipuram. He calls it a big beautiful city, 6 miles in circumference. It had 100 Buddhist monasteries in which 10,000 Buddhist monks lived. So Hiuen Tsang से क्या पता चलता है कि ह्वेनसांग जो है वो अप, अपना बुद्धिस्ट लिटरेचर मतलब ढूंढ रहा था वो तो, ठीक है। तो ह्वेनसांग ने इतिहास को बुद्धिज्म के अराउंड गढ़ा है। सो, हमें यहां से पता चलता है, तो हम तो बैलेंस्ड अप्रोच बना रहे हैं ना, हमें पता है कि हमें वहां पर शैवाइट और वैष्णवाइट मंदिर मिले हैं, that mean Shaivism और वैष्णविज्म को अडॉप्ट किया गया। लेकिन साथ ही साथ हमें जो केव आर्किटेक्चर है उसमें जैन तीर्थंकर और अरिहंतों की पेंटिंग्स भी मिली हैं। That means उन्होंने जैनिज्म को भी जो है वो छोड़ा नहीं, मतलब उनको भी इंपॉर्टेंस दी। और जब ह्वेनसांग के हम ट्रेवलॉग्स पाते हैं तो हम देखते हैं कि कांचीपुरम सिटी में 100 बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज हैं, या मतलब जो पल्लवों का एम्पायर है उसमें 100 बुद्धिस्ट मोनेस्ट्रीज हैं जिसमें 10,000 बुद्धिस्ट भी रहते हैं।
दैट मीन्स बुद्धिज्म के साथ भी जो है वो अच्छा व्यवहार किया जा रहा है, यानी कि रिलीजियस पॉलिसी कैसी है पल्लवों की, सेक्युलर है, हमें नजर आ रहा है, अलग अलग डिफरेंट सोर्सेज ऑफ हिस्ट्री से हमें पता चलता है, राइट। सो मैं बार बार बोलता हूँ सोर्स ऑफ हिस्ट्री तो हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ही। सो हेनसांग आया तो उसके ट्रेवलॉग्स क्या बनते हैं, एक इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ हिस्ट्री बनता है, राइट। आगे देखिएगा, according to his account people of Kanchi esteemed great learning and the Ghatika. अब घाटिका मैंने आपको बताया सेंटर ऑफ लर्निंग, आप कॉलेज कह सकते हैं घाटिका को, ठीक है। At Kanchi served as a great centre of learning, जिसमें ना ही केवल, ना ही अब कांची का जो घाटिका है वो इतना ग्रेट है, उसमें बुद्धिज्म मतलब बुद्धिस्ट लिटरेचर भी पढ़ते हुए नजर आएँगे, उसमें वैदिक लिटरेचर भी पढ़ते हुए नजर आएँगे हमें, ठीक है। स्कॉलर्स तमिल, संस्कृत, प्राकृत लिटरेचर भी पढ़ते हुए नजर आएँगे, ठीक है। उसके अलावा astrology, astronomy, mathematics, sciences, fine arts, ये सारी चीजें हमें इस घाटिका में पढ़ाई जाती हुई नजर आएँगी according to Hiuen Tsang and other sources also, जिससे हमें यह भी पता चलता है कि ना ही केवल इंडिया लेकिन श्रीलंका और South East Asia, Burma, China तक के जो है वो इंटेलेक्चुअल्स आकर पढ़ के गए हैं इस घाटिका में, कांची वाली, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्या है, सेंटर ऑफ लर्निंग रहा। Several rock cut temples of Trichinopoly were also his achievement. किसने? नरसिम्हा वर्मन ने, महेंद्र वर्मन ने रॉक कट टेम्पल्स बनवाए, सेम नरसि-, नरसिम्हा वर्मन ने। लेकिन अभी तक ध्यान देंगे आप, अभी तक हमें क्या नहीं देखने को मिला है, अभी तक हमें स्ट्रक्चरल टेम्पल्स नहीं देखने को मिले हैं, है ना, अपनी नींव पर खड़े नहीं देखने को मिले हैं, हमें चट्टानों में से काट के बनाते हुए दिख रहे हैं अभी तक महेंद्र वर्मन और नरसिम्हा वर्मन के। देखते हैं क्या नरसिम्हा वर्मन ने आगे स्ट्रक्चरल टेम्पल्स बनाए या नहीं बनाए, राइट। सो त्रिचिनापल्ली में हमें रॉक कट टेम्पल भी देखने को मिलते हैं। Narasimha Varman was founder of Mamallapuram. तो मैंने बोला ना, शासक के साथ उसकी कैपिटल या शासक के साथ उसका इंपॉर्टेंट शहर जुड़ेगा। सो नरसिम्हा, सो कांचीपुरम जो है वो महेंद्र वर्मन, वर्मन की इंपॉर्टेंट सिटी आप मान सकते हैं। सो नरसिम्हा वर्मन की इंपॉर्टेंट सिटी है ममल्लापुरम, जिसको महाबलीपुरम भी कहा गया, और एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पोर्ट है आज तक, ठीक है। So again an important port city. The chief port of the empire and monolithic rathas were erected during his reign. So नर-, नरसिम्हा वर्मन, अब ये जो ममल्लापुरम या महाबलीपुरम के जो मंदिर के कॉम्प्लेक्स हैं, यहाँ पर कई Pallav शासकों ने और फिर चोल शासकों ने भी अपने यहाँ पर कुछ ना कुछ, अ, मतलब टेम्पल आर्किटेक्चर बनाया है, जिसमें नरसिम्हा वर्मन ने रथ बनाए हैं, मोनोलिथिक रथ जो है वो देखने को मिलते हैं हमें नरसिम्हा वर्मन के, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आएँगे मरहे-, Mahendra Varman second. Mahendra Varman second succeeded to the throne after Narasimha Varman and ruled from 668 से 670, दो ही साल यानी कि। He was killed by Chalukyan king Vikramaditya. अब पुलकेशिन सेकंड महेंद्र वर्मन फर्स्ट की हार का बदला किसने लिया? नरसिम्हा वर्मन ने। किससे? पुलकेशिन सेकंड से। अब पुलकेशिन सेकंड की हार का बदला पुलकेशिन सेकंड के पुत्र लेंगे पल्लवों से। सो पुलकेशिन सेकंड के पुत्र विक्रमादित्य फर्स्ट ने हराया महेंद्र वर्मन सेकंड, जो कि किसके पुत्र हैं? नरसिम्हा वर्मन के। तो आपको समझ आ रहा है ना, ठीक है। चालुक्य में कौन कौन है यहाँ पर? पुलकेशिन सेकंड, उसके बाद Vikramaditya first. So Pulakeshin second ने महेंद्र वर्मन फर्स्ट को हराया, राइट। फिर पुलकेशिन सेकंड से जीता कौन? नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट। अब नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट के बाद कौन आया? महेंद्र वर्मन सेकंड, जिसको किसने हराया? विक्रमादित्य फर्स्ट ने। तो ये समझ रहे हैं, जनरेशन टू जनरेशन दुश्मनी चलती आ रही है, पेरिनियल वॉर उनके बीच में, दो डायनेस्टीज के बीच में देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट शासक आएंगे परमेश्वरम, ठीक है, परमेश्वरमन, Parameswara Varman, not Parameswaram but Parameswara Varman first. Mahendra Varman second was succeeded by his son Parameswara Varman. Parameswara Varman ruled for 670 से 730 साल शासन रहा इनका। During his reign Chalukya Pallava hereditary struggle relapsed. Chalukya's Pulakeshin second son Vikramaditya first at first conquered Kanchi and pushed the Pallavas. So अब देखिए, विक्रमादित्य फर्स्ट ने पहले तो किसको, महेंद्र वर्मन सेकंड को हराया, फिर उसके बाद उसने कैप्चर किया कांची को। तो किस चालुक्य शासक ने कांची को कैप्चर किया है? तो नाम आपका जुड़ेगा Vikramaditya first, son of Pulakeshin second, during the reign of Parameswara Varman first Pallava king. However, Parameswara Varman ultimately defeated Vikramaditya first. A devoted to Shiva, Parameswara Varman, Parameswara Varman added to the edifice of Mamallapuram. So Mamallapuram नहीं, किसने? नरसिम्हा वर्मन ने शुरू किया। महेंद्र वर्मन सेकंड नहीं कर सके कुछ, दो साल में नहीं बना सके कुछ। परमेश्वरा वर्मन को विक्रमादित्य फर्स्ट ने कांची से धकेल दिया दक्षिण की तरफ, कृष्णा की तरफ, कृष्णा से कावेरी की तरफ धकेल दिया। विक्रमादित्य अब जो है वापस कांचीपुरम को कैप्चर करने में कामयाब रहे और फिर उन्होंने ममल्लापुरम में जो है वो एक आर्किटेक्चर, एक temple architecture, rock cut temple architecture इनकी तरफ से भी देखने को मिलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आएंगे नरसिम्हा वर्मन सेकंड, या जिनको राजसिम्हा कहा जाएगा। He was also known as Rajasimha. His regime was peaceful and evinced more interest in developing art and architecture. So Rajasimha के समय जो है वो हमें अब चालुक्य और पल्लवों का कॉन्फ्लिक्ट नहीं देखने को मिला, रिलेटिवली पीसफुल टाइम रहा। अब पीसफुल टाइम रहा तो आर्ट एंड कल्चर में डेवलपमेंट हमें देखने को मिला। The shore temple at Mamallapuram and the Kailashtha, sorry not Kailash था लेकिन Kailasantha temple at Kanchipuram were built in this period. So बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। ममल्लापुरम में जो शोर टेम्पल है, यानी किनारे पर जो टेम्पल है जो बे ऑफ बंगाल की तरफ देख रहा है, उसको शोर टेम्पल कहा जाता है। वो किसने बनवाया है? वो राजसिम्हा या नरसिम्हा वर्मन सेकंड ने। सो ये देख रहे हैं, ममल्लापुरम को एस्टेब्लिश किया नरसिम्हा वर्मन ने, ठीक है, और वहां से धीरे धीरे उस उस पूरे कॉम्प्लेक्स में मंदिर जुड़ते जा रहे हैं। ठीक है, एक मंदिर जो है वो किसने जोड़ा, यहां पर परमेश्वरा वर्मन ने, और अब जो है वो नेक्स्ट राजसिम्हा या नरसिम्हा वर्मन सेकंड ने। सो आपको ध्यान रखना है, वर्मन टाइटल जो है वो Pallav पल, मतलब वर्मन सफिक्स जो है वो Pallav शासकों के नाम के साथ जुड़ रहा है। ठीक है, He was also a great patron of arts and letters. The famous Sanskrit scholar Dandin, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, एक बहुत फेमस संस्कृत स्कॉलर है डांडिन, वो किसकी कोर्ट में है? राजसिम्हा की कोर्ट में। He sent embassies to China and the maritime trade flourished during his reign. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, किस Pallav शासक ने चीन जो है वो भेजे अपने एम्बेसीज? क्यों भेजे? सिंपल सी बात है, दक्षिण भारत में ट्रेड को अपने कंट्रोल में रखना है, ठीक है, बे ऑफ बंगाल और साउथ ईस्ट एशिया के ट्रेड को जो है वो दुरुस्त रखना है, तो चीन के साथ अच्छे रिलेशन बनाने पड़ेंगे। ठीक, राजसीमा अज्यूम, अदरवाइज क्या होगा? अदरवाइज या तो देखिए ये आपका अरब मतलब जो लाल सागर है, है ना, ये लाल सागर है, ठीक है, ये अफ्रीका, ये आपकी पर्शियन गल्फ, ये आपका इंडियन पेनिनसुला, राइट, ये आपका मलाया पेनिनसुला, और इधर मतलब चाइना है, ठीक है, इधर इंडोनेशिया वगैरह। सो ट्रेड देखिए कैसे हो रहा है, यहां पर है ना Pallav, ठीक है, सो पल्लवों को बंगाल के साथ बना के रखना है, पल्लवों को म्यांमार के साथ बना के रखनी है, पल्लवों को इंडोनेशिया वाले मतलब मलाया पेनिनसुला वाले रीजन के साथ बना के रखनी है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पल्लवों को चाइना के साथ बना के रखनी है, क्योंकि अगर चाइना का ट्रेड जो है वो इनके साथ जुड़ा रहा, ठीक है, तो ये आराम से अब अरब के साथ ट्रेड कर सकते हैं। अदरवाइज क्या होगा, अगर चाइना चाइना के साथ Pallav का रिलेशन अच्छा नहीं होगा तो चाइना वाले तो बहुत आराम से श्रीलंका के साथ भी ट्रेड कर सकते हैं ना, ठीक है, सब कुछ ही उड़ गए यहाँ से, तो एक सेकंड फिर से बना देता हूं मैं। चाइना वाले तो बहुत आराम से श्रीलंका के साथ भी ट्रेड कर सकते हैं। सो जिस तरह, क्योंकि देखिए ओपन समुद्र में, ओपन समुद्र में लंबी दूरी तक सेल करने लायक शिप्स अभी डेवलप नहीं हुई हैं, that means that means ये कि कोस्ट टू कोस्ट मूव करना पड़ेगा। तो जो काम Pallav कर रहे हैं, Pallav की कोस्ट लाइन कर रही है, वही काम श्रीलंका की कोस्ट लाइन भी कर सकती है, ठीक है। इसीलिए चाइना के साथ जुड़े रहना जरूरी है, क्योंकि चाइना ही जो है वो सबसे बड़ा इंपोर्टर एज वेल एज या सबसे ज्यादा बड़ा, सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है, और चाइना का सामान Pallav अपने पास ला रहे हैं, ठीक है, सिल्क खास तौर पे, इसीलिए कांचीपुरम एक सिल्क का एक बहुत इंपॉर्टेंट सेंटर बनेगा, ठीक है। यहीं से शुरू हुआ है ये चाइना के साथ अच्छा रिलेशन बनना, और फिर उस सिल्क को वो अरब को एक्सपोर्ट करेंगे, right. Rajasimha assume title as Shankar Bhakt, तो यहां से पता चलता है मैं राजसिम्हा क्या है, एक शैवाइट है। उसके अलावा वाद्य विद्याधर और Agama Priya. So Vadya Vidyadhar यानी कि म्यूजिशियन का भी जो है वो मतलब एक म्यूजिशियन के तौर पे भी उसको जो है वो एंटाइटल किया गया है। He was succeeded by Parameshwara Varman second आए उसके बाद। सो परमेश्वर वर्मन सेकंड के बारे में देखते हैं, समझे ना आप, राजसिम्हा वन चाइना के साथ कनेक्शन का मतलब जरूरी क्यों है चाइना के साथ कनेक्शन, क्योंकि चाइना का एक्सपोर्ट इतना बड़ा है वो किसी के साथ जुड़ जाएँगे। अगर मान लीजिए वो दक्षिण भारत में चोलों के साथ जुड़ जाते हैं, चेरों के साथ जुड़ जाते हैं, श्रीलंका के साथ जुड़ जाते हैं, ठीक है, या ऊपर अगर वो वेंगी में चालुक्य के साथ जुड़ जाते हैं, वो बहुत आसानी से, और वो जुड़े भी होंगे काफी हद तक ट्रेड, क्योंकि चाइना का एक्सपोर्ट बहुत ज्यादा है, तो चाइना कोशिश करेगा कि सभी को बेचूं मैं, सभी से फायदा उठाऊं, ठीक है। और Pallav शासक ये सोचेंगे कि ज्यादा से ज्यादा हमारे पास आए चाइना का सामान, ठीक है। The Pallava kingdom again faced defeat and humiliation during his reign. So Parameshwara Varman second फिर से हार गए, परमेश्वरा वर्मन फर्स्ट भी हारे थे, ठीक है। द चालुक्य रूलर विक्रमादित्य, और विक्रमादित्य नाम के शासक नहीं हराया, लेकिन विक्रमादित्य सेकंड ने, ठीक है, अटैक द Pallav. अब यहां पर ध्यान रखिएगा, विक्रमादित्य जो है वो टाइटल जुड़ा हुआ है किसके साथ, चालुक्य रूलर्स के साथ भी। Attacked Pallava capital and Parameshwara Varman had to conclude a humiliating treaty with him. So again Vikramaditya second attacked Kanchipuram, right? When the Pallava ruler tried to retaliate, he was killed by the Ganga ally of Chalukyas. ठीक है, सो गंगा जो है वो दो गंगा है, वेस्टर्न गंगा भी है और एक ईस्टर्न गंगा भी है, ठीक है। ईस्टर्न गंगा वेस्टर्न गंगा दिखाता हूं मैं आपको कहाँ है। देखिए ये पेनिनसुलर इंडिया है, जो कलिंग वाला रीजन है वहां पर ईस्टर्न गंगा है, और चेरों के जस्ट ऊपर जो है वो वेस्टर्न गंगा है, इधर जो है वेस्टर्न गंगा। तो वेस्टर्न गंगा और चालुक्य जो है वो आ, मतलब चोल और या अगर राष्ट्रकूट भी आएंगे तो वो चोल और आ, मतलब चोल हो या Pallav हो, उनको अपने बीच में जो है वो एक बफर की तरह यूज करते हैं, ठीक है। सो अलाय बनाया किसने, चालुक्य ने किसको, गंगाओं को, और गंगाओं ने जो है वो हराया किसको, Pallav रूलर को, ठीक है। Pallav रूलर कौन, Parameshwara Varman second got killed. आगे बढ़ते हैं, उसके बाद आते हैं नंदी वर्मन सेकंड। नंदी वर्मन, अब देखिए पॉलिटिकल हिस्ट्री पर ना इतना डिटेल में सवाल नहीं बनेगा, लेकिन जो बीच बीच में इंपॉर्टेंट टॉप इंपॉर्टेंट पॉइंट बन रहे हैं ना, उसके साथ सोर्स ऑफ हिस्ट्री जुड़ रहा है, या जैसे ह्वेनसांग का आना, तो कुछ इंपॉर्टेंट शासकों के बारे में जो पॉइंट्स बन रहे हैं वो एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। नंदीवर्मन सेकंड आए, faced stormy period in his reign, he had pitched battle with Pandyas. अब धीरे धीरे जो है वो पल्लवों का डिक्लाइन देख रहे हैं। नर, नंदीवर्मन सेकंड के समय पांड्यास जो है वो दक्षिण भारत में उभरना शुरू हो गए। His southern neighbour in which Nandivarman was defeated, the Pandyas aggression. अब दक्षिण में पांड्यास जीत रहे हैं तो चालुक्यों को फिर से कॉन्फिडेंस आ गया, तो अब तो हम इसे आराम से पीट देंगे। The Pandyas aggression encouraged the hereditary enemy of the Pallavas and the the Chalukyas to attack and capture Kanchi. चालुक्यों ने फिर जो है वो कांची को कैप्चर कर लिया। राष्ट्रकूटा किंग, अब चालुक्यों को रिप्लेस करके कौन आते हैं? राष्ट्रकूट। राष्ट्रकूट किंग कौन आएँगे? दांती दुर्ग से शुरू होगी कहानी पहले। Also defeated Nandivarman second. Danti Durga ने नंदी वर्मन सेकंड को भी हराया, ठीक है। दैट मींस अब Pallav जो है वो डिक्लाइन की तरफ बढ़ रहे हैं। The only military success that Nandivarman achieved was against Ganga rulers of Odisha. कौन से? ईस्टर्न गंगा रूलर्स वाले, ठीक है। Annexation of some part of their territory. Nandivarman was a pious Vaishnava. अब ध्यान देंगे यहां पर, अभी तक सारे शासक, शुरुआत में जैन शासक था, कन्वर्ट हुआ शैवाइट्स में, और अब नंदीवर्मन में हमें वैष्णविक शासक जो है वो देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। And a great patron of learning. During his reign, old temples were renovated. He also constructed temple Vaikuntha Perumal at Kanchi. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहां पर जो है वो हमें विष्णु की मूर्ति देखने को मिलती है वैकुंठ पेरुमल में, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। कांची में किसने बनवाया है? नरसिम्हा वर्मन सेकंड ने। ध्यान रखेंगे, और sorry not Narasimha but Nandivarman second ने। सक्सेसर्स ऑफ नंदीवर्मन कौन कौन से रहे? दांती वर्मन, नंदीवर्मन थर्ड, ठीक है, नरीपुतंगा, उसके अलावा अपारी, अपरा, सॉरी, अपराजिता जो है वो अंतिम शासक रहे जिनको चोलों ने रिप्लेस किया, राइट। चोला किंग आदित्य फर्स्ट ने। मैंने आपको शुरू में पूछा था सवाल ये, अब जवाब आया उसका, Chola king Aditya first defeated the last Pallava ruler Aparajita and seized Kanchi region. और अब जो है वो किसके कंट्रोल में आ गया? पूरा Pallav रीजन चोलों के। और नॉर्थ वेस्ट में कौन है उनकी, नॉर्थ वेस्ट में दुश्मन कौन है? चालुक्य, ठीक है। सो ऊपर चालुक्य, नीचे चोल, चोलों ने तो एब्जॉर्ब कर लिया, और अब चोल जो है वो धीरे धीरे पांड्या, गंगा, चेर, कुछ रीजन राष्ट्रकूटों से छीनेंगे, कुछ रीजन जो है वो उड़ीसा के गंगा या ईस्टर्न गंगा, मतलब जो गंगा है उनको हराएंगे वो। With this the rule of Pallava dynasty came to an end, ठीक है। सो अंत में ये जो मतलब नंदी वर्मन सेकंड है, it is not very important but you should know that Nandivarman second जो है वो अंतिम रूलर्स में से है जिन जिन्होंने मतलब जिसको हराया गया। और खासतौर पर आपको ध्यान रखना है कि he was a patron of Vaishnavism, right. और इसने जो है वो मंदिर बनाया है कौन सा, ध्यान रखेंगे, वैकुंठ पेरुमल, विष्णु का मंदिर है कांचीपुरम में, राइट। सो ये तो है पॉलिटिकल हिस्ट्री किसकी, पल्लवों की। देख रहे हैं आप, ये मैप किसका है, चोलों का है ना। सो चोल जो है वो आपके उरायूर से शुरू होंगे, ठीक है। पहले वो कांचीपुरम को लपेटेंगे, फिर वो चेर पांड्यों को, फिर चेरों को, राइट, श्रीलंका को कुछ हिस्सा वो मतलब तुंग, जो तुंगभद्रा है इतना रीजन जो है वो चालुक्यों से छीनेंगे, वेंगी को कंट्रोल करेंगे, और फिर ऊपर जो है वो गंगा तक का रीजन और बंगाल तक जो है वो हरा कर आएंगे पाल शासकों को, ठीक है। तो चोलों का इतिहास जो है वो मैंने इंपीरियल चोला टॉपिक में आपको करा ही दिया है, राइट। आगे देखते हैं, अब बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेशन की। किसकी, किसका एडमिनिस्ट्रेशन? पल्लवों का एडमिनिस्ट्रेशन। पहला पॉइंट देखिएगा, the Pallavas had followed the system of monarchy. So obviously administrative head कौन है? मोनार्क है। The king was the head of the kingdom. So administration से हमें क्या निकल के आएंगे, देखिए सोर्स ऑफ हिस्ट्री के सवाल तो बनेंगे, लेकिन ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किसके होंगे? एडमिनिस्ट्रेटिव टर्मिनोलॉजी, ठीक है। The king was the head of the kingdom, we know that. The king adopted how sound, high sounding titles like Maharaja Dhiraj, Dharma Maharaja Dhiraj. उसके अलावा अग्निस्तोमा वाजपेय, यानी कि अग्निस्तोमा वाजपेय जो है वो, या वाजपेयी इसने क्या कराया है, मतलब ऐसा शासक जिसने वाजपेयी रिचुअल करवाया है, यानी कि हमें यहाँ पर वैदिक सेक्रीफाइसेस भी देखने को मिल रहे हैं। उसके अलावा अश्वमेध, अश्वमेध यज्ञ भी करवाए हुए में, करवाते हुए नजर आ रहे हैं शासक, ठीक है। Pallava kings had also claimed a divine origin, वो कह रहे हैं कि हम डिसेंडेंट्स हैं गॉड के। Pallava kingdom consist of an efficient council of ministers. अब यहां पर ना Pallav और चालुक्यों के एडमिनिस्ट्रेशन आपको ध्यान देना है, ठीक है, डिफरेंस भी देखना है, सिमिलरिटी भी। अब Pallav जो है वो सतवाहनों के फिडेटरी थे और सतवाहनों ने जो है वो गुप्तों का एडमिनिस्ट्रेशन, आप मान के चलिए कि ऑलमोस्ट गुप्तों का एडमिनिस्ट्रेशन सतवाहनों का एडमिनिस्ट्रेशन सेम था। सो पल्लवों के एडमिनिस्ट्रेशन में भी हमें वही टर्म्स, वही जो है वो सिमिलरिटीज देखने को मिलेंगी, जैसे कि मिनिस्टर्स जो है वो क्या कहलाएंगे, अमत्या। और गुप्तों ने कहां से उठाया एडमिनिस्ट्रेशन? गुप्तों ने मौर्य से उठाया है, ठीक है। और मौर्य एडमिनिस्ट्रेशन के बारे, बारे में जानकारी हमें कहां से मिल रही है? अर्थशास्त्र से। The minister carried out the orders of the king besides council of ministers. So अमत्यों की काउंसिल है। There were many officials to look after each department of Pallava administration. तीन टाइप की कोर्ट है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Pallav में तीन टाइप की कोर्ट Pallav kingdom, which were सबसे पहले तो धर्मसेना, सुप्रीम कोर्ट को धर्मसेन कहा जाता है, यानी सबसे इंपॉर्टेंट कोर्ट जिसपे किंग बैठता है, है ना, हेडेड बाय द किंग। उसके अलावा आदिकरण जो है वो शहरों में या जो मतलब जो क्या बोलते हैं मंडल हैं उसमें जो कोर्ट रहती है, मंडल के लेवल की कोर्ट है वो आदिकरण है। और जो विलेज लेवल की कोर्ट है उसको कर्ण या कर्णा कहा जाता है, जिस पर विलेज सभा जो है वो एज अ जुडिशरी काम करती है, ठीक है। सो विलेज ऑटोनॉन, विलेज जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो लगभग ऑटोनॉमस हमें पल्लवों में भी देखने को मिलेगा। विलेज एडमिनिस्ट्रेशन में एक अलग ही विलेज एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो है वो मतलब विलेज से ही चूज किए गए बंदे, यानी कि उनकी जो है वो ऑटोनॉमिटी हमें गुप्तों में भी देखने को मिलेगी, चोलों में भी देखने को मिलेगी। लेकिन यहाँ पर चालुक्य थोड़े अलग हो जाएंगे। चालुक्यों के विलेज जो है वो ऑटोनॉमस नहीं होंगे, सेंटर के द्वारा कंट्रोल्ड होंगे चालुक्यों के विलेज।
Courts at village level dealt with minor criminal cases to sit to settle the civil disputes in the village. The village sabhas also acted as courts. तो देख रहे हैं आप, सो यहाँ पर विलेज लेवल पर हमें सर्टेन लेवल ऑफ ऑटोनॉमी देखने को मिलती है। विलेज अपनी सभा एस्टेब्लिश करती है जो कि सिविल डिस्प्यूट्स को या जो भी लैंड डिस्प्यूट्स हैं उनको सॉल्व कर रही है, right. Punishments were not cruel, और जो कि हमें कहां से पता चलता है, सोर्स ऑफ हिस्ट्री क्या है, कौन आए थे, ह्वेनसांग, राइट। फाइन्स इंपोज किए जा रहे हैं। Pallav had possessed a strong and big army and consisted of infantry, cavalry, elephants and chariots. कोई नहीं पूछेगा ये सब सवाल, है ना। The Pallav also had a navy, क्योंकि बे ऑफ बंगाल में ट्रेड रहता है इनका। Pallav inscription throw much light on the village assemblies called sabhas. Village assembly को क्या कहा जा रहा है, सभा, जो कंफ्यूजिंग है क्योंकि ऑलमोस्ट हर विलेज असेंबली को सभा ही कहा जा रहा है ना, एंड देयर कमिटीज। लेकिन विलेज असेंबली पर बहुत डीप में हमने पढ़ा है या बहुत डीप में जानकारी हमें किस किस में मिलती है, चोल एडमिनिस्ट्रेशन में, वहां से सवाल बनता है, ठीक है। पल्लवों के एडमिनिस्ट्रेशन से सवाल नहीं बनेगा इतना खास। They maintain records of all village lands, looked after local affairs and managed temples. कौन? जो सभा है, right. The king provided land grants to temples. No, ये है इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी जहां से सवाल पल्लवों में बन सकता है, ठीक है। देवधन क्या है? देवधन was the land grant given to the temples और land grant given to the gods, ठीक है। और अब गॉड्स को जो लैंड ग्रांट दिया जाएगा उसमें मंदिर बनेगा, उस मंदिर को चलाने के लिए कौन बैठेंगे? ब्राह्मण। And also Brahmanas known as Brahmadaya, उनको जो लैंड ग्रांट दिया गया उनकी रोजी रोटी चलती किस पे? ब्राह्मदया पर। It was also the responsibility of central government to provide irrigation facilities, that means tanks बनाने का काम जो है वो शासकों ने किया है इरिगेशन के लिए, because the rivers are not perennial. A number of irrigation tanks, देख रहे हैं आप, irrigation tanks were dug by Pallava kings. The irrigation tanks at Mahendravadi and Mamandur were dug during the reign of Mahendravarman first. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना है आपको। Mahendravadi was in fact the city fortified settlement established by Mahendravarman first, ठीक है। तो शासक और उसके साथ जुड़ा हुआ कैपिटल है ना, ममल्ला वर्मा, ममल्लापुरम बताएंगे तुरंत कमेंट में किसने एस्टेब्लिश किया। Land tax was the primary source of government revenue, जमीनों से मिलने वाला टैक्स, ठीक है, ऑब्वियसली। ब्रह्मादया एंड देवधना जो है वो एग्जेम्प्टेड थे लैंड टैक्स से, ध्यान रखना है आपको ये point. Traders and artisans such as carpenters, goldsmiths, washermen, oil pressers and weavers paid taxes. So जो आर्टिशियंस हैं, ट्रेडर्स हैं, वो टैक्स दे रहे हैं गवर्नमेंट को, ठीक है, ट्रेड करने के लिए। सो टोल्स दिए जा रहे हैं किसी मार्केट में, अगर आपको ट्रेड करने जाना है, अगर आप किसी डॉकयार्ड पर कोई सामान लेकर आए तो आपको टोल देने पड़ेंगे, ड्यूटीज देनी पड़ेंगी, यहां से कमाई हो रही है, ठीक है।
अब एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की बात करते हैं। सो, वही है, पहले तो पूरा एम्पायर, उसके अंदर क्या है मंडल, हर एक मंडल के अंदर नाडु, नाडु के अंदर विलेजेस, तो इसी तरीके का हमें नजर आएगा। सो मंडल के अंदर कोट्टम के अंदर नाडु के अंदर उर, ये हमें सीक्वेंस देखने को मिलता है एडमिनिस्ट्रेशन का। The Pallav had divided the empire into several administrative units. सबसे पहले कौन से है? मंडलम, उसके मंडलम के अंदर कौन है? कोटम, कोटम के अंदर है नाडु, और नाडु के अंदर है उर, जो है वो विलेज को कहा जाता है, ठीक है। The biggest unit of the Pallav empire was mandalam और राष्ट्र, ठीक है, या पाड़ी वर्ड, चोल एडमिनिस्ट्रेशन में जिसके लिए पाड़ी वर्ड भी यूज हुआ है। और यहां पर कौन बैठेगा? ऑब्वियसली प्रिंस या युवराज बैठेगा कोई, ठीक है, acted as the governor of mandalam. तो हम ये जानते ही हैं ना, हर एक जो भी हमें मोनार्की नजर आती है उसमें जो प्रोविंस है, है ना, मान लीजिए कोई भी एक मोनार्की है और ये उसके चार प्रोविंस है, तो प्रोविंस में कौन बैठेगा? प्रोविंस को जो है वो राजपुत्र जो होंगे वो हैंडल करेंगे, ठीक है। अब मंडलम के अंदर कौन है? कोटम है, और कोटम के अंदर कौन है? नाडु है, और हर एक नाडु के अंदर क्या है? विलेजेस, ठीक है, ध्यान रखना है आपको। सो मंडलम में पता लग गया हमें कौन बैठ रहे हैं, राजपुत्र। अब नाडुओं में कौन बैठेंगे, ठीक है, sorry not Nadu but Kottam में। The governor of province was assisted by district officers who is in turn worked in collaboration with autonomous local bodies. So सबसे पहले प्रोविंस में गवर्नर है, प्रोविंस का गवर्नर कौन है? राजपुत्र, ठीक है, मतलब प्रिंस कोई। गवर्नर के नीचे जो है वो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर्स हैं और उसके नीचे हैं ऑटोनोमस बॉडीज, यानी कि नाडु, और नाडु के नीचे विलेजेस जो हैं वो ऑटोनोमस बॉडीज की तरह काम कर रही हैं। Each mandalam was divided into several kottams और वैश्या। सो वैश्या वर्ड जो डिस्ट्रिक्ट के लिए हम पहले यूज करते आ रहे हैं, उसके लिए साउथ इंडिया में वर्ड यूज हुआ कोटम, या Pallav dynasty में यूज हुआ Kottam, right. Kottam was the administ Kottam was administered by officers appointed by king. So Kottam centre द्वारा अपॉइंटेड है, ऑटोनॉमी नहीं है कोटम में, right. The next administrative unit was in the hierarchy was called Nadu. There were several villages in each Nadu. A council called Natar was in charge of administration of Nadu. So Nadu को कौन चला रहा है? नतर चला रहा है। सो ये नतर वाला वर्ड जो है मैंने आपको चालुक्य, सॉरी नॉट चालुक्य, लेकिन चोल एम्पायर में भी कराया था, राइट। वही शब्द है जो पल, पल्लवों में भी इस्तेमाल हो रहा है। और द उर और village was smallest unit of Pallav administration. Village sabha remained autonomous, बहुत इंपॉर्टेंट, देखिए almost autonomous, autonomous in looking after day to day administration of the village. So समझ आया आपको? विलेज लेवल पर क्या है? उर, ठीक है, उर में कौन है? सभा है। उसके ऊपर क्या है? नाडु, नाडु में कौन है? नतर।
नतर के, नाडु के ऊपर क्या है? कोटम। कोटम में कोई एक ऑफिसर है जिसको अपॉइंट कर रहा है कौन? किंग अपॉइंट कर रहा है, ठीक है, तो एक ऑफिशियल है। और कोटम के ऊपर कौन है? गवर्नर। गवर्नर कौन है? राजपुत्र। तो इस तरह चल रहा है एडमिनिस्ट्रेशन, जिसमें से उर जो है वो ऑलमोस्ट क्या है? ऑटोनमस है। नतर जो है क्या है? एक कमेटी है, राइट। और ये ऊपर के दो जो हैं वो अपॉइंटेड हैं राज्य द्वारा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं Pallav सोसाइटी की। पहला पॉइंट है the society was chiefly divided into four varna. So यहां पर जो है वर्ण व्यवस्था बहुत स्ट्रांग हो चुकी है, है ना, Pallav सोसाइटी में। कौन कौन से? ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। Besides four fold division there were also, अब इन फोर फोल्ड डिवीजन में सब कास्ट है, यानी क्षत्रिय भी कई तरह के होंगे, वैश्य भी कई तरह के, शूद्र में भी कई जो है वो सब कास्ट होंगी। और वो सब कास्ट किस पर डिपेंडेंट होंगी? वो सब कास्ट उनके ऑक्यूपेशन पर होंगी। सो ऑक्यूपेशन में स्पेशलाइजेशन हो जाने की वजह से ही कास्ट डेवलपमेंट हुआ है, और वो कास्ट डेवलपमेंट जो है वो हमें बहुत स्टिफ नजर आएगा किसमें? पल्लवों में, ठीक है। यानी कि आप कास्ट को जंप नहीं कर सकते, यानी स्पेशलाइजेशन होगी आपकी ऑक्यूपेशन में, है ना। Other sub caste in society based on their occupation, the caste system become became rigid. बहुत रिजिड होने का मतलब that you can can not jump caste. लेकिन हमें ह्वेनसांग के, मतलब उसने गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन, गुप्ता सोसाइटी के बारे में तो इतना बोला है कि शूद्र कहीं ना कहीं हमें एग्रीकल्चर करते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन then again ह्वेनसांग को थोड़ी पता था कि शूद्रों में भी जो है वो सब कास्ट हैं। तो जो बिल्कुल चंडाल हैं वो तो बिल्कुल भी पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, उनको तो अछूत कहा गया है, है ना। तो मतलब निषाद वगैरह जो हैं, चंडाल जो हैं, इन सबको जो है वो छूने से भी मना किया गया सोसाइटी में, ठीक है। आगे देखते हैं। The Brahmins occupied a top position in this hierarchy. They were given land grants. So Brahmin जो है वो ऑब्वियसली टॉप पोजीशन में। Land grants by kings and nobles. They had also responsibility to look after temples. They had lived in a separate place called Agraharan. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी ब्राह्मण्स के लिए special residential places Pallava dynasty के अंदर किस नाम से जाना जाता है? अग्रहारम, ठीक है। सो अग्राहरिका हमें गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन में एक वर्ड भी नजर आया था कि जो लैंड ग्रांट ब्राह्मणों को दिया जाता है उसका हिसाब किताब रखने वाला कौन है? अग्राहरिका, है ना। तो ये वही वर्ड है, समझ रहे हैं। गुप्ता एडमिनिस्ट्रेशन या मौर्य एडमिनिस्ट्रेशन से निकलते ही आ रहे हैं शब्द ये, उन इन्हीं एडमिनिस्ट्रेशन को जो है वो अडॉप्ट किया है किसने? पल्लवों ने। Next in the social hierarchy was Kshatriya, who was generally belong to ruling class. ब्राह्मणों के बाद क्षत्रिय आ गए। They had also became warriors and also gave liberal donations to temples and Brahmin. So ruling class है, राजा वगैरह है ये, ठीक है। और ये डोनेशंस किसको दे रहे हैं? ब्राह्मणों को। और ब्राह्मण जो है वो इनकी, इनको क्षत्रिय का टाइटल दे के रख रहे हैं, ठीक है। तो समझ रहे हैं ये सिम्बायोसिस है वर्ण व्यवस्था में, ब्राह्मण जो प्रीस्टली क्लास है और जो क्षत्रिय क्लास है उसके बीच में एक सिम्बायोसिस है। ज्यादा बड़े ट्रेडर्स जो है वो वैश्य, वैश्य हो गए, है ना। जो ज्यादा बड़े ट्रेडर्स हो गए वो वैश्य धर्म में थे, वैश्यों को ज्यादा जो है वो मतलब सोसाइटी में ऊंचा पोस्ट नहीं मिल रहा था, तो इसीलिए वैश्य लोग जो है वो जैनिज्म बुद्धिज्म की तरफ बढ़े, ठीक है।
Vaishya were the third in this hierarchy who indulged in agriculture and trade. लेकिन आपको, आपको पता होना चाहिए कि ट्रेड गिल्ड्स जो हैं वो कई बार इतने ज्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं कि वो क्षत्रियों पर हावी हो जाते हैं, ठीक है। और दक्षिण भारत में कमाई सारी है किससे? इन इंपॉर्टेंट ट्रेड गिल्ड से ही तो कमाई है। कौन कौन से ट्रेड गिल्ड? जो दक्षिण भारत को साउथ ईस्ट एशिया से कनेक्ट करते हैं, दक्षिण भारत को चाइना से कनेक्ट करते हैं, दक्षिण भारत को बंगाल से कनेक्ट करते हैं, या उसके अलावा दूसरी साइड साउथ इंडिया को कनेक्ट करते हैं अफ्रीका से, पर्शियन गल्फ से, रेड सी से, जो मकरान कोस्ट है इससे, या अ-, अन्य जो है वो अफ्रीकन कोस्ट लाइन जो है वो वेस्टर्न अफ्रीकन कोस्ट लाइन, वहां पर जो इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग पोर्ट्स हैं उनके साथ, ठीक है। सो किस तरह के ट्रेड गिल्ड्स हैं? आइवरी के ट्रेड गिल्ड्स हैं, सिल्क के ट्रेड गिल्ड्स हैं, स्पाइसेस के ट्रेड गिल्ड्स हैं, ठीक है, मल बहुत कॉटन के ट्रेड गिल्ड, टेक्सटाइल के ट्रेड गिल्ड्स हैं, मतलब और बहुत सारे ट्रेड गिल्ड्स हैं। तो वो कई बार इतने ज़्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं that they hamper with the political activities, जो कि हमें चोल और Pallav शासकों में देखने को मिलेगा, खास तौर पे चोल में, कि शक्ति में आने के लिए उनको इन ट्रेड गिल्ड्स का साथ लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आज के लिए प्रेजेंट डे में ये पॉइंट वैलिड नहीं बैठ रहा है कि मतलब जो गवर्नमेंट्स है उनके पीछे जो है वो बड़ी कॉर्पोरेट्स का हाथ रहता है। ये इतिहास से चला आ रहा है। जो इंपॉर्टेंट बड़े ट्रेड रूट्स हैं, ट्रेड गिल्ड्स हैं, वो पॉलिटिक्स पर जो है वो अपना असर डालते हैं। हमें बुद्धिज्म जैनिज्म को पैट्रोनाइज करती हुई बड़ी शक्तियां इसीलिए नजर आएंगी ताकि वो इन ट्रेड गिल्ड्स को खुश रख सकें, इन ट्रेड गिल्ड्स का सपोर्ट उन्हें मिलता रहे। चंद्रगुप्त सेक-, चंद्रगुप्त मौर्य शक्ति में आए, बहुत बड़ा हाथ था बुद्धिस्ट ट्रेड गिल्ड्स का, ठीक है। मतलब जो उज्जैनवी वाला जो रीजन है, या जो उसके बाद, अ, क्या बोलते हैं गुजरात वाले रीजन में, यानी कि मालवा और कठियावाड़ वाले रीजन में जो फैले हुए इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट ट्रेड गिल्ड्स हैं, उनका सपोर्ट बहुत बड़ा कारण बनता है चंद्रगुप्त का शक्ति में आने का, ठीक है। इसीलिए उसने बुद्धिज्म को पैट्रोनाइज भी किया। They fed the poor and committed to public welfare and social progress. किसने? वैष्णविज्म ने, नॉट वैष्णविज्म लेकिन वैष्णव ने। शूद्र आते हैं, occupied the last place in social hierarchy. The literature, so शूद्रों के बारे में आप लोग जानते हैं उनकी हालत जो है वो खराब है, लेकिन ह्वेनसांग कहते हैं कि शूद्र भी जो है वो कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर नजर आ, करते आ रहे हैं, नजर, एग्रीकल्चर करते नजर आते हैं, लेकिन वो उन्होंने गुप्तों के बारे में कहा दक्षिण भारत में शूद्रों की हालत बद से बदतर है, शूद्र जो है वो वही बिल्कुल सोसाइटी के बिल्कुल मतलब हीन काम कर रहे हैं, ठीक है, जो कि बाकी जो काम बाकी सब नहीं करना चाहते, यानी कि क्रिमेशन का काम हो गया, ठीक है, साफ सफाई का काम, ये सारी चीजें। The literature of Pallava period also refers to them as Pulayar या चंडाल। बहुत इंपॉर्टेंट, Pallav लिटरेचर शूद्रों के लिए दो टर्म इस्तेमाल कर रही है, क्या? पुलयार या चंडाल।
और ये चंडाल जो है वो बेसिकली एक शूद्र जो है वो सब कास्ट है, कास्ट है शूद्र, शूद्र वर्ण में, जो कि क्या करती हुई मिलेंगी हमें, हमें गुप्त, गुप्त आर्किटेक्चर में इनके, अ, सॉरी गुप्त लिटरेचर में हमें जानकारी मिलती है चंडालों के बारे में, या हुएनसांग जो है वो चंडालों के बारे में जानकारी देते हैं कि ये क्या करते हैं, ये क्रीमेशन का काम करते हैं, ठीक है, मुर्दे जलाने का काम कर रहे हैं। However, a few of them had become religious saints due to their devotion to God. लेकिन कुछ शूद्र जो हैं वो रिलीजियस सेंट हमें देखने को मिलेंगे। भक्ति सूफी मूवमेंट में भी हमें ऐसे शूद्र देखने को मिलेंगे जिनको मंदिरों में जाने से मना कर दिया गया और उन्होंने जो है वो अपने ही शरीर को मंदिर बना लिया। हमें लिंगायत्स का एग्जाम्पल देखने को मिलेगा। तो अन्य कई जो है वो जरूरी नहीं है कि केवल शूद्रों में से, वैष्ण, वैश्यों में से भी हमें कई जो है वो ऐसे मतलब स्कॉलर्स निकलते हुए नजर आएँगे, right. Pallava period also witnessed the rise of Shaivism and Vaishnavism and also the decline of Buddhism and Jainism. बहुत इंपॉर्टेंट। पल्लवो, Pallav पीरियड में हमें Buddhism, Jainism as a royal religion, क्योंकि Pallav, शुरुआती Pallav शासकों ने जैनिज्म को पैट्रोनाइज किया, लेकिन फिर उन्होंने धीरे-धीरे शैविज्म को और फिर अंत में वैष्णविज्म को पैट्रोनाइज किया, राइट। सो हमें शैविज्म और वैष्णविज्म यानी कि ब्राह्मणिकल कल्चर का डेवलपमेंट, तो आप देख रहे हैं ना, प्राकृत से संस्कृत में शिफ्ट होना मतलब बुद्धिज्म जैनिज्म से ब्राह्मणिज्म की तरफ शिफ्ट होना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। द शैवा, अब देखिए शैवाइट्स जो है वो नायनार और वैष्णवाइट्स जो है वो अलवार। सो 63 हमें नायनार देखने को मिलेंगे टोटल और 12 हमें अलवार देखने को मिलेंगे, ठीक है। मुख्य इंपॉर्टेंट भक्ति मूवमेंट हम इन्हें कहेंगे और भक्ति मूवमेंट के ये हिस्से हैं, हमें इनको डिटेल में पढ़ना है। जब मैं आपको कल्चर वाले पार्ट में भक्ति मूवमेंट करवाऊँगा तो वहां पर डिटेल में हम इनके बारे में पढ़ेंगे। लेकिन हमें बहुत सारे नयनार, बहुत सारे अलवार जो हैं वो डेवलप होते हुए नजर आते हैं, किनके पैटर्न में, किनकी पैटर्नेज में, पल्लवों की, right. Contributed to the growth of Shaivism and Vaishnavism, this is known as Bhakti movement जो है वो हमें डेवलप होता हुआ पल्लवों के समय से नजर आ जाएगा, right. The construction of temples by Pallava kings paved the way for the spread of these two sects. The status of women who belong to, अच्छा वुमेन की बात करें, अब देखिए मंदिर जो बनाए ना उन्होंने, वैष्णव मतलब शैवाइट शिव के मंदिर बनाए, विष्णु के मंदिर बनाए, यहां से भक्ति मूवमेंट को डेवलपमेंट मिला, क्योंकि इन मंदिरों में जो ब्राह्मण बैठे उन्होंने पैटर्न, और उन ब्राह्मणों को क्या दिया गया, उन ब्राह्मणों को लैंड ग्रांट दिए गए कि तुम जो है वो अपना खर्चा चलाओ। सो, ऐसे मंदिरों में जो है वो कई आर्टिस्ट आकर बैठ गए, कई लिटरेरी स्कॉलर आकर बैठ गए, तो हमें कई नयनार और अलवार जो है वो डेवलप होते हुए नजर आते हैं, भक्ति मूवमेंट डेवलप होता हुआ नजर आता है, राइट। उसके अलावा महिलाओं का स्टेटस देखेंगे तो जो उच्च मतलब परिवार की महिलाएँ थी उनका स्टेटस जो है वो रॉयल और रिच फैमिली की महिलाओं का स्टेटस बहुत अच्छा था, right. Royal and rich family were was very satisfactory, लेकिन प्रॉपर्टी राइट्स थे उनके पास। However, the women belonging to the middle and lower strata of society had to work hard to earn their livelihood. So it is ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि इकोनॉमी पर बेस्ड है, जिसकी इकोनॉमी स्ट्रांग है उसकी सोशल मतलब हालत भी स्ट्रांग है, right. Several type of ornaments like earrings, bangles, necklaces, anklets were used. During the Pallava period, rice was the staple food of the people. तो अगर कहीं सवाल बन जाए पल्लवों का स्टेपल फूड क्या है, तो राइस, ठीक है। They also used milk, ghee and curd. Education और लिटरेचर की बात करते हैं आप पल्लवों की, ठीक है। सो मैंने बोला ना पल्लवों का शासनकाल हमारा मतलब उनके इंपीरियल होने की हमें जो है वो एविडेंस नहीं मिलता है कि वो उन्होंने बहुत रीजन जीत लिया, जो था उनके पास उसी को ही बचाते फिर रहे थे वो, कभी चालुक्य अटैक कर दे रहे, कभी पांड्या अटैक कर दे रहे, बाद में चोलों ने एब्जॉर्ब कर लिया, ठीक है। लेकिन आर्ट, आर्किटेक्चर, लिटरेचर में उन्होंने जो है वो पाइनियरिंग करी। देखिए क्या, Pallava were great patroners of patterns of learning. Sanskrit education got important place during this period. Their capital Kanchi was an ancient centre of learning. एक तो ये कांची में जो घाटिका है वो बहुत पुरानी जो है वो एंशिएंट, अ, मतलब बहुत पुराना जो है वो लर्निंग सेंटर है। साउथ ईस्ट एशिया से बहुत सारे जो है वो मतलब India including South East Asia के बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंटेलेक्चुअल जो हैं वो कांचीपुरम पढ़ने आया करते थे, right. The Ghatika learning centre at Kanchi was popular and it attracted students from all parts of India and abroad. The mutt and temples had remained as important educational centers. So Buddhist mutt, ठीक है, और शैवाइट और Vaishnavite temples. The Buddhist Kadgai in Kanchipuram also functioned as an educational center. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट कदगाई के बारे में जानकारी जो है वो हमें ह्वेनसांग भी देकर गए हैं। The Chinese traveller Hiuen Tsang stayed there and studied, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Some of the important subjects taught in these institutions were literature, grammar, astrology, medicine, painting. The founder of Kadamba dynasty, अब ये आ गया बहुत इंपॉर्टेंट, जहां पर हमें चालुक्य डेवलप होते नजर आते हैं वहां पर पहले सतवाहन थे, वक्टके रहे, और सतवाहन वक्टकों के साथ ही कहीं ना कहीं कदम्ब भी जो है वो हमें थर्ड सेंचुरी के आसपास डेवलप हुए, और फिर कदम्बों के बाद जो है उनकी जगह किसने ली, चालुक्यों ने, है ना। सो मयूर शर्मा, मही-, Mayur Sharma studied Vedas at Kanchi. So Kadamba dynasty को एस्टेब्लिश करने वाला मयूर शर्मा ने वेदों की स्टडी जो है वो कांची में करी, जो घटिका है कांची में, राइट। उसके अलावा Deen Ganga Buddhist writer came to study at Kanchi. Dharmapala जो कि नालंदा यूनिवर्सिटी के डीन भी रहे, है ना, वो कहाँ से थे, मैंने बोला ना कांची से थे वो, तो वो यही है। Who later became head of Nalanda University belonged to Kanchi. उसके अलावा Bhairavi the great Sanskrit scholar lived in the time of सिम्हा विष्णु जो कि एक शुरुआती Pallav रूलर रहा, राइट। उसके अलावा Dandin, another Sanskrit writer, adorned the court of Narasimha Varman second. Tamil literature has also developed. उसके अलावा नयनार और अलवार कंपोज। सो ये सारे एग्जाम्पल बनते हैं जिनसे हमें पता चलता है कि आर्ट कल्चर लिटरेचर जो है वो बड़े लेवल पर डेवलप हुआ Pallav dynasty के समय, right. Compose religious hymns in Tamil. उसके अलावा Devaram composed by Nayanars and the Nalayira Divya Prabandham composed by Alvars represent the religious literature of Pallava period. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। पल्लवा पीरियड में नयनार्स ने क्या लिखा है, तो देवरम। नयनार्स कौन है? शैवाइट है, ठीक है। दूसरी साइड नलेरा दिव्या प्रबंधम, प्रबंधम कंपोज्ड बाय अलवार्स। अलवार्स कौन है? वैष्णवाइट्स है, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बनता है। उसके अलावा पेरुन देवनार जो है वो एक लिटरेरी स्कॉलर है, was patronised by Nandi Varman second and he translated Mahabharata. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। पेरुन देवनार, देवनार ने, नंदी वर्मन ने उसको पैट्रोनाइज किया और उसने महाभारता को क्या किया है, ट्रांसलेट, किस नाम से, भारत वेनबा इन तमिल लैंग्वेज। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट। सो ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। हो सकता है मैंने जल्दी जल्दी बोल दिए हों, लेकिन आपको ये नोट करना है क्योंकि कॉन्सेप्ट में इनका आपको बता चुका हूं क्या कॉन्सेप्ट है। ये केवल फैक्ट्स हैं, तो आप लोग नाम ध्यान रखेंगे। जैसे दानदिन बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, ठीक है। नायनार्स और अलवार्स ने क्या लिखा वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके अलावा पेरुन देवनार ने महाभारता को ट्रांसलेट किया, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना, सवाल बन रहे हैं। उसके अलावा भारवी, धर्मपाल, दीन गंगा, कदम्ब, ये सब जो है वो कांचीपुरम से जुड़ते हुए नजर आ रहे हैं हमें। हुएनसांग कांचीपुरम आए, बुद्धिस्ट कदिगाई के बारे में जानकारी मिलती है हमें, राइट। तो ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब बढ़ते हैं Pallav आर्ट और आर्किटेक्चर की तरफ, जिसको ज्यादा डिटेल में हम कल्चर वाले पार्ट में पढ़ेंगे। यहाँ केवल मैं आपको एक हिंट भर दे दे रहा हूं। So Pallava, it was a great age of temple building, क्योंकि गुप्ता पीरियड के बाद शुरू हुआ और गुप्ताज ने टेम्पल आर्किटेक्चर की शुरुआत कर दी थी। वहां से सतवाहनों में आई, चालुक्यों में आई और फिर दक्षिण में जो है वो Pallav तक पहुंची वो। The Pallava introduce the art of excavating temples from rock. Pallava जो है वो दक्षिण भारत में रॉक कट आर्किटेक्चर किसने इंट्रोड्यूस किया, ठीक है, किसने, तो जवाब रहेगा आपका पल्लवों ने। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। उसके अलावा Dravidian style of temple architecture किसने डेवलप किया, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। द्रविडियन स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर किसने डेवलप किया, पल्लवों ने, बिगन विद पल्लवा रूल। सो यहां पर हमें ध्यान देखने को, ध्यान रखना है हमें कि नागर, वर्षा और द्रविडियन, ये तीन तरह के टेम्पल, मेन टेम्पल आर्किटेक्चर, उसके अंदर और, और छोटी छोटी माइन्यूट डिटेल्स और भी हैं, जिसमें से द्रविडियन जो साउथ इंडियन टेम्पल आर्किटेक्चर कहलाता है वो पल्लवों ने डेवलप किया है।
It was gradual evolution starting from the cave temples to monolithic rathas and culminating in structural temple. देखिएगा cave temples Mahendra Varman first, monolithic rathas क्या बोलते हैं नरसिम्हा वर्मन, और फिर उसके नरसिम्हा वर्मन के जो सक्सेसर्स हैं उन्होंने ममल्लापुरम में जो है वो स्ट्रक्चरल टेम्पल्स एस्टेब्लिश किए हैं। तो ये डेवलपमेंट है, समझ रहे हैं, रॉक के मतलब रॉक कट केव्स या केव्स को काट कर बनाए गए मंदिर, ठीक है। उसके बाद मोनोलिथिक रथ, बड़ी बड़ी चट्टानें उसमें से काट कर रथ बना दिया गया और फिर अपनी नींव पर खड़े मंदिरों को बनाया गया, राइट, स्ट्रक्चरल टेम्पल्स जिन्हें कहा जाता है। The development of temple architecture under Pallavas can be seen in four stages. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। ये वैसे हमारा कल्चर वाले पार्ट में भी आ जाएगा ये पॉइंट, जीएस वन के लिए भी हमारे लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बनता जा रहा है कि Pallav समय में, पल्लवों के समय में दक्षिण भारत में द्रविडियन आर्किटेक्चर डेवलप हो रहा है, जो कि चार फेजेस में डेवलप हुआ। सबसे पहला क्या है, महेंद्र स्टाइल। तो मैंने बोला ना महेंद्र वर्मन क्या कर रहा है, रॉक कट या केव आर्किटेक्चर कह लीजिए। Mahendra Varman introduce the rock cut temples. The so दक्षिण भारत में रॉक कट टेम्पल्स किसने इंट्रोड्यूस किया, पल्लवों ने। किस Pallav शासक ने, महेंद्र वर्मन फर्स्ट। बहुत ध्यान रखेंगे। The style of Pallava temples is seen at places like Mandagapattu, मैंने पहले भी नाम लिया था इसका, ठीक है, जहां पर जो है वो ब्रह्मा, विष्णु और महेश या शिव तीनों के जो हैं वो हमें क्या देखने को मिलते हैं, अलग अलग मंडप देखने को, सॉरी नॉट मंडप लेकिन गर्भगृह देखने को मिलती है, और फिर बाहर मंडप देखने को मिलता है, पिलर्ड है वो, राइट, लेकिन वो सारा एक ही, मतलब एक ही चट्टान को कार्व आउट करके बनाया गया है, वो एक केव आर्किटेक्चर है, राइट। उसके अलावा महेंद्रवाड़ी जो सिटी एस्टेब्लिश की गई महेंद्र वर्मन द्वारा, उसके अलावा ममदूर में, दलवनूर में, त्रिचरापल्ली में, वल्लम, सियामंगलम, थिरुका लुकुनरमम, लुकुनरम, ठीक है। तो ये सारी सिटीज जो हैं वो किसके साथ जुड़ी हैं, सारे इंपॉर्टेंट साइट जुड़े हैं महेंद्र वर्मन फर्स्ट के साथ, and these are important. This, this is the first stage of temple development of the temple architecture under Pallavas, right, जिसको महेंद्र स्टाइल कहा गया है। और इन इंपॉर्टेंट सिटीज में हमें महेंद्र स्टाइल देखने को मिलता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। सो ये देखिएगा, ये है वो मैंने बोला ना पिलर्स हैं, देख रहे हैं आप, तो ये रॉक को काट के बनाया गया, ये ममल्लापुरम में है, ये फर्दर आगे शासक जो आएंगे वो बनाएंगे। लेकिन आपको ये जो, ये जो पिलर्स रॉक में से काट कर ये पिलर्स बनाए जाते हैं, मंडप बनाया जाता है, अंदर गर्भगृह होती है, ये बेसिकली रथ है, ये, ये वो पांच मोनोलिथिक रथ हैं, ठीक है। मोनोलिथिक रथ आप देखते हैं, सुनते हैं ना बार बार, ये है वो मोनोलिथिक रथ, राइट। आगे इनकी इमेज फिर से आएंगी। Second stage was Mamalla style. अब ममला स्टाइल आप जानते हैं, ममला किसको कहा जाता है, Narasimha Varman, right, and is represented by monolithic rath. ये है वो नरसिम्हा वर्मन के मोनोलिथिक रथ, ठीक है। And mandaps found at Mamallapuram.
Narasimha Varman first took the credit for these wonderful architecture architectural monuments. So Narasimha Narasimha Varman first ने हमें जो इंस्क्रिप्शन देखने को मिलते हैं ममल्लापुरम में, ये जो खास तौर पे ये पाँच मोनोलिथिक रथ हैं, ये ममला ने बनवाए हैं। ममल्लापुरम में नरसिम्हा वर्मन फर्स्ट ने लिखवाया है वहाँ पर कि हाँ मैंने बनवाया indeed, right. The five rathas popularly called the Panch Pandava Rath signifies the five different styles of temple architecture. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, ये five different style of temple architecture क्या है, होल्ड दिस पॉइंट, इसको मैं कल्चर वाले पार्ट में करवाऊँगा, डिटेल में पढ़ेंगे जहाँ पर इन रथों को हम, ठीक है। आगे देखते हैं। सो, एक तो ये आ गया, एक और ये मैंने आपको बताया ना डिसेंट ऑफ गंगा महाबलीपुरम में है, ममल्लापुरम में है ये, जिसमें एक बड़ी चट्टान पर जो है वो पूरी कहानी दिखाने की कोशिश की गई है कि किस तरह भागीरथ ने गंगा को धरती पर उतारने में मदद करी, ठीक है। आगे देखते हैं, और ये वो रथ है, मोनोलिथिक रथ देखने को मिलता है महाबलीपुरम में हमें। The mandaps contain beautiful sculptures on its wall. तो मंडप्स डेवलप होते हुए देख रहे हैं आप, ये है वो मंडप, राइट, पिलर्ड हॉल है और इसके अंदर मंडप होते हैं। ये मंडप्स जो हैं, और इन जो मंडप्स की जो देख रहे हैं आपको पिलर्स जो हैं, इनमें बहुत बेहतरीन जो है वो मूर्तियाँ डेवलप होनी, मूर्तियाँ बनाई जानी शुरू की गई। तो ये जो पिलर्स में मूर्तियाँ बनती हैं, जो हमें बाद में आगे चोलों मतलब चोल रूलर्स के मंदिरों में भी नजर आएँगी, और आगे हम दक्षिण भारत के जितने मंदिर देखेंगे वहाँ पर हमें नजर आएँगे ये पिलर्स पर मूर्तियाँ। तो इनकी शुरुआत किससे हो रही है? शुरुआत हो रही है पल्लवों से। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है। The most popular of these mandaps were Mahishasura Mardini mandap, उसके अलावा थिरुमूर्ति मंडपम और वराहा मंडपम। तो देखिए खासतौर पे ये है महिषासुर मर्दिनी मंडप, जिसमें इस, इस दीवार पर जो है वो महिषासुर मर्दिनी के बारे में दिखाया भी गया। और ये देखिए ये पिलर है, ये एक चट्टान को काट कर बनाया गया, देख रहे हैं आप, राइट। तो इनके बारे में डिटेल में आगे हम पढ़ेंगे। ये अंदर जो है वो गर्भ आपको नजर आ रही है, गर्भगृह है अंदर, राइट। ये सामने जो है ये जो रीजन है इन पिलर के बीच में, ये मंडप कहलाता है, ठीक है। ये देखिए ये वो पिलर्स हैं और ये जो रीजन है दिस इज मंडप, ये कहलाता है मंडप, राइट। और ये पिलर्स पर, इस पिलर्स में जो है वो मूर्तियाँ नहीं बनाई हैं, लेकिन हमें आगे कई पिलर्स ऐसे देखने को मिलेंगे जिसमें मूर्तियाँ बनाई गई होंगी। लेकिन आप कह सकते हैं कि ये रॉक कट है ना, एक ही चट्टान से काट कर बनाया गया, ठीक है। तो महिषासुर मर्दिनी मंडप, सो ध्यान रखेंगे ये सारे जो हैं वो पल्लवों द्वारा एस्टेब्लिश किए गए हैं, है ना। थिरुमूर्ति मंडपम, उसके अलावा Varaha Mandapam. In the third stage, ये सेकंड स्टेज थी। सेकंड स्टेज में क्या था? फर्स्ट, फर्स्ट स्टेज में केव्स में बनाए जा रहे हैं, सेकेंड स्टेज में जो है वो क्या बन रहे हैं हमें, रॉक कट आर्किटेक्चर, थोड़ा सा मतलब टेंपल बनाने की तरफ डेवलपमेंट दिख रहा है हमें, है ना। अब थोड़ा सा रॉक कट आर्किटेक्चर देखने को मिल रहा है हमें। तीसरा स्टेज जो है वो क्या रहेगा, जिसको हम राजसिम्हा स्टाइल कहेंगे, ठीक है। राजसिम्हा जो है वो शासक मैंने आपको बताया था, great patron of arts. Structural temples हमें राजसिम्हा के समय से देखने को मिल जाएँगे। सो जो अपनी नींव पर खड़े जो टेम्पल्स हैं उनको स्ट्रक्चरल टेम्पल्स कहा जाता है, राइट। अपनी फाउंडेशन पर खड़े जो टेम्पल्स होते हैं, यानी जो किसी केव से काट कर नहीं बनाए गए हैं, वो एक नींव पर जो है वो पत्थर दर पत्थर ऊपर रख के जो है वो बनाया गया है, उसको स्ट्रक्चरल टेम्पल कहा जाता है। Were introduced. These temples were built by using soft sand rocks. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, इन टेम्पल्स को सॉफ्ट सैंड रॉक से बनाया गया है, राइट। आगे बढ़ते हैं। अब स्ट्रक्चरल टेम्पल्स के एग्जाम्पल क्या है हमारे पास? Kailashanatha temple at Kanchi and the shore temple at Mamallapuram. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। महामल्लापुरम में पहले तो रथ हमें देखने को मिलते हैं और फिर अब हमें क्या देखने को मिल रहा है, शोर टेम्पल, जो कि क्या है, एक स्ट्रक्चरल टेम्पल है, जो कि बनवाया किसने, राजसिम्हा के समय, राइट। उसके अलावा कैलाशनाथ टेम्पल कहां पर, कांची में। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं ये, और खैर इनको आगे हम कल्चर वाले पार्ट में डिटेल में तो पढ़ाऊंगा ही, ठीक है, लेकिन यहां पर इनके नाम सुनना शुरू कर दो। Remain the finest example of early, early structural temples of the Pallavas. So early structural temples क्या क्या है? शोर टेम्पल महा, अ, महामल्लापुरम और कैलाश, कैलाशंथा टेम्पल। ये है कैलाशथंथा, कैलाशंथा टेम्पल कहाँ का, कांची में। देख रहे हैं आप, ये पिलर्स हैं और पिलर्स पे देखिए नकाशी जो है वो होनी यहाँ पर शुरू हो गई। देख रहे हैं आप, बहुत इंपॉर्टेंट नकाशी। और ये स्ट्रक्चरल है, किसी एक रॉक को काट के नहीं बनाया गया, ये फाउंडेशंस पर खड़ा है, राइट, और उस पर पत्थर दर पत्थर ऊपर रखा गया है, किसी एक बड़ी चट्टान को काट कर नहीं बनाया गया, ठीक है, ध्यान रखना है हमें। और ये है वो शोर टेम्पल्स ऑफ महामल्लापुरम, जो कि बे ऑफ बंगाल की तरफ देख रहे हैं, ठीक है, देख रहे हैं आप, ये भी किसी एक चट्टान को काट कर नहीं बनाया गया है, ये पत्थर देख रहे हैं आप, स्लैब के ऊपर स्लैब रखे हुए हैं, ये, ये पत्थर के स्लैब एक के ऊपर एक रख के जो है वो बनाया गया है इसे, इसे कहा जाता है structural temple. So rock cut temple और स्ट्रक्चरल टेम्पल में आपको डिफरेंस पता होना चाहिए, ठीक है। और लास्ट आता है fourth and final stage of final stage, जिसको कहा जाएगा अपराजिता स्टाइल, जो कि कंटिन्यू होगा चोल के पीरियड में, है ना। यही स्टाइल जो है वो चोल पीरियड में कंटिन्यू होगा, क्योंकि द्रविडियन आर्किटेक्चर को हाइट्स पर लेकर तो चोल ही गए हैं, ठीक है। Aparajita style, Pallav art is also represented by structural temples built by later Pallavas. The Vaikunda या वैकुंठ पेरुमल टेम्पल, उसके अलावा मुक्तेश्वरा टेम्पल, Mataganeshwara temple at Kanchipuram belong to this stage of architecture. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट जो फोर्थ स्टेज है, ठीक है, वैकुंठा पेरुमल जो टेम्पल है, क्योंकि ये अंतिम शासकों द्वारा एस्टेब्लिश किया गया है, सो अपराजिता के साथ आप जोड़ेंगे, अपराजिता स्टाइल इसे कहा जाएगा। तो चार स्टाइल आ गए आपको, एक आ गया अपराजिता स्टाइल, दूसरा है राजसिम्हा, एक ममला और एक महेंद्रा, ठीक है, ध्यान रखेंगे इन चारों नामों को, इन पर सवाल बन जाते हैं, राइट। नेक्स्ट देखेंगे, the Pallav had also contributed to development of sculptures, the free standing temples at Badami and Aihole in Deccan and the Kanchipuram and Mahabalipuram in Tamil are some of the significant, significant sculptures. तो स्कल्पचर्स भी देखने को मिलता है हमें, मूर्तियां बनाई हुई देखने को मिलती हैं Pallav शासकों द्वारा पैट्रोनाइज किए गए आर्टिस्ट द्वारा। कहां कहां तक, बदामी में जाकर बनाई है उन्होंने, उसके अलावा कांचीपुरम में, महाबलीपुरम में तो देखने को मिलती हैं, right. Pallav sculptures was monumental and linear in form of resembling the Gupta sculpture. Linear मतलब एक कहानी की तरह जो है वो रिप्रेजेंट करने की कोशिश किया गया है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया ना, कहाँ गया वो, आ, ये देखिए, ये है लीनियर कह सकते हैं आप इसे, एक कहानी जो है वो मतलब एक डायरेक्शन में ऐसे बढ़ती हुई कहानी जो है वो समझाने की कोशिश की गई है रिलीफ्स के माध्यम से, ठीक है, जो कि, और ये कहाँ से उठाया उन्होंने, गुप्ता आर्किटेक्चर से आ रहा है ये कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है, गुप्ता स्कल्पचिंग से, स्कल्पटिंग से, जिसको ओपन आर्ट गैलरी है ये एट ममलापुरम, जो मैंने आपको बताया ना, डिसेंट ऑफ गंगेस या पेनेंस ऑफ अर्जुना जिसे कहा जाता है। Important monument bearing the sculpture beauty of this period, the descent of Ganges और penance of Arjuna is called fresco painting in stone, ठीक है। फ्रेस्को पेंटिंग वैसे तो कलर से की जाती है, लेकिन उसमें एक कहानी एक्सप्लेन की जाती है फ्रेस्को पेंटिंग में। यहाँ पर स्टोन की जो फ्रेस्को पेंटिंग है ये भी एक कहानी जो है वो एक्सप्लेन करने की कोशिश की जाती है, जिसमें डिसेंट ऑफ गंगा में बताया गया है किस तरह गंगा को धरती में उतारा गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, फाइन आर्ट्स की बात करें पल्लवों की, सो Pallav का आर्किटेक्चर आर्ट समझ आया आपको। चार फेज में जो है वो टेम्पल आर्किटेक्चर डेवलप हुआ है, केव, केव आर्किटेक्चर से लेकर स्ट्रक्चरल जो टेम्पल्स हैं हमने वहां तक देखा, ठीक है। सो महेंद्र, उसके बाद मल्ला, उसके बाद राजसिम्हा ट्रांजिशन है, और फिर लास्ट में जो है वो अपराजिता, जिसको फर्दर कंटिन्यू किया किसने, चोलों ने, जिसमें प्रॉपर हमें स्ट्रक्चर्ड, स्ट्रक्चरल टेम्पल जो है वो द्रविड़ स्टाइल में डेवलप होते हुए मैच्योर फेज देखने को मिलता है, आप ये कह लीजिए चोल टाइम्स में, ठीक है। फाइन आर्ट्स में देखिए music, dance, painting had also developed under the patronage of Pallavas. The Mamandur inscription contains a note on notation of vocal music. उसके अलावा मैंने आपको बताया था कुड्डू मियान मलाई में जो है बताया गया है कि कौन सा शासक है जो म्यूजिक को पैट्रोनाइज भी करता है और खुद एक काफी अच्छा म्यूजिशियन है भी, राइट। उसका जवाब, उसका नाम आप तुरंत मुझे कमेंट में बताएंगे कौन है वो। Refer to musical notes and instrument, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सोर्स ऑफ हिस्ट्री बनते जा रहे हैं कि पल्लवों के फाइन आर्ट्स म्यूजिक के बारे में जानकारी कहां से मिल रही है हमें, ममंदमू-, अ, ममंदूर और दूसरा जो है वो Kudu Manimalai, important source of history, ठीक है। उसके अलावा अलवार और नयनार डेवलप हुए हैं, या अलवार और नयनार जो हैं वो हमें देखने को मिलते हैं पल्लवों के टाइम से, यानी भक्ति मूवमेंट डेवलपमेंट पल्लवों के टाइम से होता हुआ नजर आता है हमें। और जिन्होंने अपने जितने भी मतलब जो भी उन्होंने हिम्स लिखे हैं वो म्यूजिकल नोट्स पर उन्होंने गाए हैं कई सारे, ठीक है। Compose their hymns in various musical notes. उसके अलावा Sittannavasal painting, Sittannavasal is a place जहां पर हमें पेंटिंग्स देखने को मिली है जो कि जैन रिलीजन से जुड़ी हुई है। देखिए एग्जांपल ये देखने को मिल रहा है आपको अरिहंत का, राइट। सो ये सित्तानवसल पेंटिंग है, केव्स पर बनाए गए म्यूरल्स हैं ये, ठीक है। ये देखने को मिलते हैं हमें कहाँ से, सित्तानवसल से। ये देखिए एक और आर्ट वाला जो पीरियड कराऊं, आर्ट, अ, सॉरी कल्चर वाला जो पार्ट कराऊंगा उसमें जब हम पेंटिंग्स पढ़ेंगे तो वहां पर डिटेल में जान लेंगे इनके बारे में, ठीक है, कि ये ग्रीन कलर ये लाल कलर कहाँ से आता है, वो सवाल वहां पर बनता है। द कंटेम्प्ररी कॉल्ड दक्षिण चित्रा, जो कि आज एक म्यूजियम के नाम, म्यूजियम भी है, ठीक है, तमिलनाडु में establish, was compiled during the reign of Mahendra Varman first, ठीक है। क्या है ये, पिक्चर्स हैं बहुत सारी, पेंटिंग्स हैं दक्षिण चित्र के नाम से, हेड द टाइट, और यहां से जो है वो महेंद्र वर्मन को टाइटल चित्रकार पुली का भी मिलता है। तो महेंद्र वर्मन को, ठीक है, उसने विचित्र मंदिर बना दिया, ठीक है, उसके अलावा वो चित्रकार भी है, उसके अलावा वो म्यूजिशियन भी है, हमें सोर्स ऑफ हिस्ट्री भी देखने को मिल रहा है, साथ ही साथ हमें टर्मिनोलॉजी भी देखने को मिल रही है। इन्हीं पर ही सवाल घुमा फिरा कर डालेगा, तो रिवाइज कीजिएगा, इन सबको लिख लीजिएगा और रिवाइज जरूर कीजिएगा इन पॉइंट्स को, सवाल यहीं से बनते हैं। सेशन भले ही थोड़ा लंबा हो जाए लेकिन हवा में बातें नहीं हो रही हैं। देखो मेरे दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जुड़ते जा रहे हैं जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी क्रूशियल हैं, नॉट जस्ट प्री, क्योंकि मैंने आपको हमेशा से कहा है कि हमारा जो है वो फोकस प्री पर ही नहीं होता, हमारा फोकस जो है वो मेंस पर भी रहता है, राइट। सो ये देखिएगा, तो ये पेंटिंग्स मैंने आपको बताई ही कहाँ से मिली है हमें पेंटिंग्स, ये सित्तानवसल और जैन जो है वो, मतलब इसमें एक मूर्ति भी है, एक रिलीफ भी है, तीन ऐसे जैन तीर्थंकर या तीन अरिहंत जो है वो बने हुए हैं, जो कि मैंने दिखाए नहीं क्योंकि पेंटिंग्स की बात चल रही थी यहाँ पे, राइट। लेकिन मेन थीम जो है वो जैनिज्म है। अब बात करते हैं चालुक्यों की। पल्लवों की बात हो गई, पल्लवों के बारे में हमने पल्लवों की पॉलिटिकल हिस्ट्री, उनका एडमिनिस्ट्रेशन थोड़ा सा ग्लिम्स देखा, ज्यादा गहराई में उनके एडमिनिस्ट्रेशन में जाना नहीं है। आर्ट एंड आर्किटेक्चर पर ज्यादा सवाल बनता है उनके, उसमें उनका, उनका जो है वो टेम्पल आर्किटेक्चर हमने चार फेजेस में डेवलप होता हुआ देखा और कहाँ कहाँ पर कौन कौन सा टेम्पल हमने एग्जाम्पल उठा लिए। उसके अलावा फाइन आर्ट्स के हमने कुछ एग्जाम्पल, कुछ हमने लिटरेरी स्कॉलर्स के नाम भी देख लिए, ठीक है, संस्कृत और तमिल लिटरेचर के, राइट। अब बढ़ते हैं चालुक्यों की कहानी देखते हैं। So Chalukya belong to several South Indian, the Chalukya belong to several South Indian dynasties that ruled in the Deccan and are considered to be the natives of Karnataka region. So Karnataka के नेटिव हैं चालुक्य, ठीक है, बदामी से शुरू होती है इनकी कहानी या वतापी से।
They were descendants of Pulakeshin first who established himself at Badami या बीजापुर, बाद में नाम जो है बदामी का बीजापुर पड़ा है, and asserted their independence at the decline of Satavahana empire. तो सतवाहना के खत्म होने के बाद सतवाहना के फ्यूडेटरी थे चालुक्य, पुलकेशिन फर्स्ट के अंदर चालुक्यों ने अपने आप को अलग कर लिया, ठीक है। सो ये है मैप, देखिए ये है उनकी कैपिटल वतापी या बदामी, ठीक है। और यहाँ से आप देख रहे हैं दक्षिण में उनका जो है वो पल्लवों के साथ, चोल के साथ, चेरों के साथ जो है वो पंगा, गंगों के साथ पंगा, इधर मतलब जो ईस्टर्न गंगा है उनके साथ पंगा, वेंगी तक जो है वो चालुक्य फैलते हैं और गुजरात तक चालुक्य फैलने की कोशिश करते हैं और बाद में गुजरात तक इवेंचुअली फैलते भी हैं। और ऊपर नॉर्थ इंडिया की जो भी जो शक्ति है उसके साथ चालुक्य का कॉन्फ्लिक्ट रहेगा। और मेन खेल क्या है, ये करना क्या चाहते हैं इकोनॉमिकली, तो ये वेस्ट कोस्ट ईस्ट कोस्ट को अपने कंट्रोल में करना चाहते हैं, इस रीजन का सारा जो है वो ट्रेड अपने कंट्रोल में करना चाहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The early Chalukyas held power in northern Karnataka from 6th century to 755 CE. Late Chalukyas ascended in Deccan in about 973 CE, centered at Kalyani. तो दो चालुक्य हैं, पहले हमें नॉर्दर्न कर्नाटका यानी बदामी के आसपास, वतापी के आसपास चालुक्य नजर आएँगे 755 तक, और फिर लेटर चालुक्य जो है वो हमें 8th century, 9th century, 10th century में हमें कल्याणी के आसपास डेवलप होते हुए नजर आएँगे, ठीक है। The centre of eastern Chalukya dynasty was Vengi. Eastern चालुक्यों की सेंटर क्या है हमारा, जानते हैं आप लोग, ठीक है। ये दो नदियों के बीच में वेंगी है, राइट। वेस्टर्न चालुक्य जो है वो हमें गुजरात तक वेस्टर्न चालुक्य फैले हुए नजर आएँगे, इवेंचुअली देखेंगे हम। Who ruled there from 624 CE to 11th century. कभी वो चोलों के अंडर आ जाते हैं, कभी पल्लवों के अंडर आ जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो बसे हुए हैं उधर, राइट, फ्यूडेटरी के रूप में एस्टेब्लिश होते हैं। Surviving the fall of early Chalukyas in Badami, right. So Badami के चालुक्य अगर खत्म हो भी जाएँ, वेंगी के चालुक्य जो है वो एस्टेब्लिश्ड रहते हैं। तो देखिए इधर गुजरात के चालुक्य, बदामी के चालुक्य और वेंगी के चालुक्य, ठीक है। सो बदामी के चालुक्य शक्ति में आएँगे और खत्म भी हो जाएँगे, लेकिन गुजरात और वेंगी में चालुक्य जो है वो एस्टेब्लिश रहेंगे। और यहां पर चालुक्यों को कौन रिप्लेस करेगा? राष्ट्रकूट, ठीक है। तो हम ये जानते हैं ऑलरेडी, राष्ट्रकूटों का इतिहास हमने पढ़ लिया है, है ना। The Western Chalukyas ruled over an extensive area in the Deccan for about 2 centuries after, after which Rashtrakutas became powerful. The family of Western Chalukyas had its offshoots like the Eastern Chalukyas of Vengi and the Chalukyas of Kalyani. ठीक है। सो चालुक्य ऑफ बदामी, वेंगी और कल्याणी, ये तीन चालुक्य हमें देखने को मिलते हैं, ठीक है।
अब देखते हैं पॉलिटिकल हिस्ट्री। सो हमें इतना पता चल गया कि तीन चालुक्य हैं, वेंगी में सेंटर्ड हैं, बदामी में सेंटर्ड हैं और कल्याणी में सेंटर होंगे बाद में, ठीक है। हमें यह पता चला कि जो बदामी के चालुक्य हैं वो सतवाहनों के फ्यूडेटरी थे, उनसे बाहर निकले हैं, और फिर अब बदामी के जो चालुक्य हैं इनको रिप्लेस करके इस रीजन में कौन आएँगे, राष्ट्रकूट, ठीक है। और जो वेंगी के चालुक्य हैं वो निकले हैं बदामी के चालुक्यों से ही, लेकिन बदामी के चालुक्यों के खत्म होने के बाद काफी समय तक वो एक्टिव रहेंगे, ठीक है। Pulakeshin second was the founder of Chalukya dynasty, right. He established a small kingdom with Vatapi और बदामी एज इट्स कैपिटल, है ना। वतापी को ही क्या कहा जाएगा, बदामी एट इट्स कैपिटल, जो कि प्रेजेंट डे बीजापुर से जाना जाता है, right. He adopted the title Vallabheshwara and performed Ashwamedha. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, किस चालुक्य शासक ने अश्वमेध यज्ञ करवाया है, तो आपके पास जवाब आएगा पुलकेशिन फर्स्ट, राइट। उसके बाद आते हैं Kirtivarman first was successor of Pulakeshin first, further extended the kingdom. He had invaded the territories of Bihar and Bengal in the north and Chola Pandya region in the south. So Kirtivarman के बारे में जानकारी क्या है, अब देखिए यहां पर again a Chalukya ruler with Varman title was Kirtivarman, son of और सक्सेसर ऑफ पुलकेशिन फर्स्ट, ठीक है। उसके अलावा Mangalesha his brother succeeded Kirtivarman, Kirtivarman first because Pulakeshin second son of Kirtivarman was a minor. अब देखिए पुलकेशिन फर्स्ट, कीर्तिवर्मन फर्स्ट और फिर पुलकेशिन सेकंड। लेकिन कीर्तिवर्मन फर्स्ट के मर जाने के बाद कीर्तिवर्मन का भाई मंगलेशा आता है शक्ति में, क्योंकि पुलकेशिन सेकंड छोटे हैं। और जब पुलकेशिन सेकंड शक्ति में आने मतलब मैच्योर हो जाते हैं इतने कि वो अब वो राजपाट संभाल सकें, तब वो रिबेल करते हैं किसके खिलाफ, मंगलेशा के खिलाफ। और मंगलेशा को वो हटाकर अब बदामी पर कौन शासन करते हैं, पुलकेशिन सेकंड। तो इतना डीप में इनके पॉलिटिकल हिस्ट्री पर सवाल नहीं बनता है, बहुत मोटे मोटे क्वेश्चन बनेंगे। एस्टेब्लिश किसने किया, पुलकेशिन फर्स्ट ने, ठीक है। फिर पुलकेशिन सेकंड ने जो हर्षवर्धन और फिर पल्लवों के साथ जो बैटल करी है उस पर सवाल बनता है, ध्यान रखेंगे आप। बट ये बीच की कहानी ऐसा ना हो कि खाली रह जाए, इसलिए ये बीच की कहानी आपको बता रहा हूं मैं। लेकिन ऑप्शनल के लिए तो ये जरूरी है ही, प्री के लिए नहीं है जरूरी इतना, है ना। Mangalesha established his power of Chaluk of, uh, power of the Chalukyas over the entire region between the two seas, defeated the Kalachuri and of Chedi. अब देखिए वेस्ट कोस्ट ईस्ट कोस्ट जो है वो किसने कंट्रोल किया, मंगलेशा ने, राइट। और दोनों समुद्रों को कनेक्ट किया, और यही जो है वो काम है, मतलब फायदा इसी से ही होगा ना। ईस्ट कोस्ट वेस्ट कोस्ट दोनों ट्रेड आपके पास हो तभी आप एक जगह से इंपोर्ट करेंगे दूसरी जगह एक्सपोर्ट करेंगे, है ना। और बीच में किसी को टोल नहीं देना पड़ेगा, सारा झगड़ा ही यही है।
उसके बाद आते हैं Pulakeshin second was the most important ruler of this dynasty. Aihole inscription जो है वो पुलकेशिन सेकंड के बारे में जानकारी देते हैं। अब ये आयोल इंस्क्रिप्शन जो है वो पुलकेशिन सेकंड से पहले भी थे और उसके बाद भी रहे, लेकिन पुलकेशिन सेकंड के बारे में आयोल इंस्क्रिप्शन से पता चलता है कि इन्होंने हर्षवर्धन को भी हराया और Pallav शासकों को भी हराया। Issued by him gives the detail of his reign. Pulakeshin II waged a civil war against his uncle Mangalesha, who refused to hand over the power. He adopted the title Satyashraya. So यहाँ देखिए पुलकेशिन सेकंड ने अपने अंकल को हराया मंगलेशा को, और कैपिटल जो है वो अपने कंट्रोल में ली। ही फॉट विद, अब आस पड़ोस में कौन कौन है, कदम्ब है। अब कदम्ब भी बदामी में ही सेंटर्ड है, ठीक है, और कदम्ब भी थर्ड सेंचुरी के आसपास बदामी में एक्टिव थे। सो कदम्ब का, कदम्बों का भी जो है वो काफी स्ट्रांग आप कह सकते हैं कि उनका भी क्लेम है बदामी के ऊपर। सो कदम्बों को उसने बदामी से हराया, या बनवासी उनका सेंटर, मतलब सेम रीजन है वहीं पर ही, बनवासी उनके कैपिटल है। एंड गंगाज ऑफ मैसूर, जो वेस्टर्न गंगाज है उनको हराया, establish the suzerainty. So that means आप देख रहे हैं तुंगभद्रा से लेकर ऊपर नर्मदा तक का रीजन जो है वो अब जीतता चला जा रहा है कौन, पुलकेशिन सेकंड। उसके अलावा Durvinita the Ganga ruler accepted his overlordship and even got his daughter married to Pulakeshin second. So Durvinita जो है वो गंगा रूलर है, पुलकेशिन सेकंड से मैट्रिमोनियल अलायंस बना रहा है, not very important for pre. Another notable achievement of Pulakeshin second was the defeat of, अब ये है हर्षवर्धना की डिफीट, आयोल इंस्क्रिप्शन से पता चलता है हमें, right, on the banks of river Narmada. और हर्षवर्धन और Pulakeshin second came to the terms that Narmada will be the boundary between their two empires, right. ये देखिए ये है कदम, कदम जो है वो बनवासी में बेस्ड थे और थर्ड सेंचुरी के आसपास जो है वो कदम एक्टिव थे। तो that means जहां पर मतलब चालुक्यों का किंगडम जो है वो एक्टिव है, वहां पर अच्छा खासा क्लेम जो है वो कदम्बों का भी बैठता है, ठीक है। और मैंने आपको बताया था ना, जो मयूर शर्मा जो है वो कांची से पढ़कर आए हैं, जिन्होंने कदम को एस्टेब्लिश किया था, ठीक है, वेदों की पढ़ाई करके आए थे। He also defeated Pallava king Mahendra Varman. तो हमने पढ़ा ही है कि महेंद्र वर्मन और पुलकेशिन फर्स्ट के बीच में युद्ध, पुलकेशिन सेकंड के बीच में युद्ध हुआ। एक हमें आयोल इंस्क्रिप्शन मिलता है, एक Pallav इंस्क्रिप्शन मिलता है। Pallav इंस्क्रिप्शन कहता है कि महेंद्र वर्मन जीता था एक बैटल में, और जबकि आयोल इंस्क्रिप्शन कहता है कि महेंद्र वर्मन को पूरी तरह हराया गया, लेकिन कांचीपुरम को या कांची को नहीं आ, मतलब जीता पुलकेशिन सेकंड ने, या नहीं लूटा, right. In his first expedition he annexed Vengi, है ना, लेकिन नॉर्थ वाला रीजन जो है वो छीन लिया उसने, वेंगी वाला रीजन छीन लिया, and northern most territory of Pallavas and appointed his brother Vishnu Vardhana as Yuvraj to govern the country. अब आप यहां देख रहे हैं ना, वर्धना कैपिटल, वर्धना टाइटल जो है वो, सॉरी सफिक्स जो है वो हमें देखने को मिल रहा है, लेकिन हमें जो है वो शासक के साथ नहीं देखने को मिला, ब्रदर है, राइट, किसी शासक ने वर्धन जो है वो टाइटल नहीं लिया। However he was defeated at the hands of Narasimha Varman. तो मैंने राइवलरी बताई, महेंद्र वर्मन के लड़के नरसिम्हा वर्मन ने अपने पिता की हार का बदला लिया, पुलकेशिन सेकंड को हराया। फिर पुलकेशिन सेकंड के लड़के विक्रमादित्य फर्स्ट ने कांचीपुरम को लूट लिया, है ना, near Kanchi. Subsequently, Chalukya capital Vatapi was captured and destroyed by Pallavas, and it was uh, and Narasimha I took the title of Vatapi Konda, right? Hiuen Tsang जिस तरह पल्लवों की कैपिटल कांची भी आए, घाटिका में पढ़ के गए, उसी तरह हुएनसांग जो है वो चालुक्य किंगडम में भी आए पुलकेशिन सेकंड के समय। तो ध्यान रखना है, वहां पर महेंद्र वर्मन फर्स्ट थे, इधर थे पुलकेशिन सेकंड, ऊपर थे हर्षवर्धना। कहां पर? पुष्य पुष्यभूतिज में, right. The Chinese pilgrim visited the, so ये क्या है, कंटेम्पोररी का क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे आप। Visited the Chalukya kingdom during the reign of Pulakeshin second. The अब देखिए यहां पर हमें पता चल रहा है कि ईरानियंस के साथ, अरबियों के साथ ट्रेड है, ऑब्वियसली था ही। The Iranian king Khusrau second sent an ambassador to Badami in return for the ambassador sent by Pulakeshin to Iran in 625 CE. So Iranian king Khusrau second के साथ जो है वो पुलकेशिन के क्या है, डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं, दोनों एक दूसरे को एम्बेसीज भेज रहे हैं। दैट मींस ट्रेड जो है वो ईरानियंस और सो जिस तरह हमें पल्लवों के चाइना के साथ ट्रेड एस्टेब्लिश होते हुए नजर आ रहे हैं, चाइना वो अपना एम्बेसडर भेज रहे हैं, उसी जगह पुलकेशिन जो है वो ईरान भेज रहे हैं। क्योंकि देखिए ईस्ट कोस्ट में इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है वो एक्सपोर्टर कौन है, इंपॉर्टेंट एक्सपोर्टर है चाइना, और वेस्ट कोस्ट के लिए इंपॉर्टेंट जो है वो एक्सपोर्टर कौन है, ईरान। तो दोनों दो, दोनों शक्तियां जो है वो अपने अपने इंपॉर्टेंट जो है वो डिप्लोमेटिक रिलेशंस एस्टेब्लिश कर रहे हैं, ठीक है। The Aihole inscription was written by Ravi Kirti, a Jainist, the court poet of Pulakeshin II, in his eulogy. बहुत इंपॉर्टेंट, जो ऐहोल इंस्क्रिप्शन पुलकेशिन सेकंड के जो ऐहोल इंस्क्रिप्शन है वो रवि कीर्ति नाम के एक जैनिस्ट ने लिखे हैं। दैट मीन्स हमें यहां पर पता चलता है कि दो पुलकेशिन सेकंड मतलब पैट्रोनाइज्ड ब्राह्मणिज्म, लेकिन they tolerated Jainism and Buddhism also, right, क्योंकि हुएनसांग उनकी नगरी घूम के गए। Vikramaditya was the successor of Pulakeshin II. He once again consolidated the Chalukyan kingdom and plundered Pallav capital Kanchi. So Vikramaditya ने नरसिम्हावर्मन के सक्सेसर्स को हराकर पुलकेशिन सेकंड की हार का बदला भी लिया और कांचीपुरम को लूटा भी। Vikramaditya was succeeded by Vinayaditya, who was regarded as peaceful and prosperous king.
Vinayaditya was succeeded by Vijayaditya, who had the longest and also most prosperous and peaceful reign. It was marked by great increase in temple building. So Gupta architecture से शुरू हो चुका है, पल्लवों तक पहुँचा है, तो चालुक्यों में भी टेंपल आर्किटेक्चर तो डेवलप हुआ ही होगा। तो जिस तरह पल्लवों ने द्रविड़ टेंपल आर्किटेक्चर को डेवलप किया, क्या चालुक्यों ने भी कोई अलग जो है वो अलग मतलब एक डिफरेंट टेंपल आर्किटेक्चर डेवलप किया? देखते हैं। The next Chalukyan king Vikramaditya second is said to have overrun Kanchi 3 times. Vikramaditya second ने 3 बार कांची को लूटा। He had completely routed the Pallavas and his victory ended the Pallava supremacy in far south. His reign is also significant for his repulsion of Arab invasion of South Gujarat. So, अरबी साउथ गुजरात कैम्बे वाले रीजन में लूटमाट मचाने, ठीक है, ईस्ट जो कोस्ट है उस वेस्ट कोस्ट को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। सो विक्रमादित्य सेकंड ने चालुक्य रूलर उनको भी रिपल किया। उसके बाद आते हैं कीर्तिवर्मन। अब देखिए अगेन वर्मन टाइटल आ रहा है। Was the last of the rulers of Chalukyas, he was defeated by Dantidurga. Varman suffix जो है वो हमें किसके साथ जुड़ता हुआ नजर आ रहा है? चालुक्यों के साथ भी। दांतीदुर्ग ने कीर्तिवर्मन को हराया, the founder of Rashtrakuta dynasty, and thus came an end of Chalukya dynasty of Badami. अब राष्ट्रकूट जो है वो दक्षिण में चोलों से भिड़ते रहे, ठीक है। सो ये देखिए राष्ट्रकूट तो फिर हटाएँगे ही, मालखेड़ से शुरू होते हैं ये, ठीक है, बदामी को वो कैप्चर करते हैं और फिर ऊपर कन्नौज और नीचे चोल तक ये सारा रीजन, और फिर फाइनली जो है वो चोल और मतलब राष्ट्रकूटों में एक अंडरस्टैंडिंग बनती है कि जो तुंगभद्रा है वो हमारे बीच की बाउंड्री बन जाएगी, राइट। तो ये हमने चोल वाले एम्पायर में पढ़ा ही है, है ना। अब देखते हैं administration and social life of Chalukya. अब चालुक्य निकल गया है सतवाहनों से, है ना, और सतवाहनों ने जो है वो गुप्तों का एडमिनिस्ट्रेशन फॉलो किया, तो चालुक्य का एडमिनिस्ट्रेशन भी जो है वो बहुत ज्यादा गुप्तों जैसा ही होगा। लेकिन there is a striking difference between Chalukya and Pallava administration, वो हमें देखना है। Chalukya administration was highly centralised, highly centralised था एज कंपेयर टू Pallav, यानी कि विलेज लेवल तक भी ऑटोनॉमिटी नहीं थी, विलेज लेवल तक का भी एडमिनिस्ट्रेशन सेंटर के हाथ में था, ठीक है। विलेज ऑटोनॉमिटी या autonomy was absent under Chalukyas, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि चालुक्यन रूल में उनके एडमिनिस्ट्रेशन में विलेज ऑटोनॉमिटी नहीं थी। Chalukya had a great maritime power, navy थी उनके पास। Pulakeshin second had 100 ships in his navy. They also had small standing army, not that important, लेकिन वो वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट था, है ना, कि सेंट्रलाइज्ड है, विलेज एडमिनिस्ट्रेशन तक सेंटर के कंट्रोल में है। The Badami Chalukyas were Brahmanical Hindus, ठीक है, तो शैवाइट्स और वैष्णविज्म को उन्होंने पैटर्नाइज किया एज मतलब, अ, रॉयल रिलीजन उन्होंने अपनाया उसे, right. But they gave respect to other religions, क्योंकि डेफिनेटली जैन और बुद्धिस्ट के साथ ट्रेड करना है उन्हें, है ना। उसके अलावा अरब्स को, फारसियों को उन्होंने जो है वो एस्टेब्लिश होने दिया।
The importance were given to Vedic rites and rituals, क्योंकि हमें अश्वमेध यज्ञ करते हुए मिले हैं Chalukyan rulers, right. Founder of the dynasty Pulakeshin first performed the Ashwamedha sacrifice, मैंने ये पॉइंट मेंशन किया ही। तो देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है। इनको सिंगल सिंगल लाइन में, ठीक है, आपको नोट्स कैसे, बच्चे पूछते हैं नोट्स कैसे बनाने हैं, भैया मैंने क्या बोला आपको, मैंने बोला कि रिलीजन के बारे में है ना, प्रोसेस ऑफ चेंज पर नोट्स बनाओ ना आप, ठीक है। रिलीजियस हिस्ट्री पर क्या नोट्स बन रहे हैं, सारी बात छोड़िए, जब आप नोट्स बनाने लगते हैं ना, मान लीजिए चालुक्यों की बात चल रही है तो नोट्स कैसे बनाने हैं, उनका पॉलिटिकल हिस्ट्री पर बनाओ नोट्स क्या है, उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री पर बनाओ नोट्स क्या है, उनकी रिलीजियस हिस्ट्री पर, रिलीजियस हिस्ट्री पर क्या बनाएँगे आप नोट्स कि वो ब्राह्मणिकल थे, ठीक है, लेकिन स्टिल दे पैट्रोनाइज्ड, मतलब they patronised Brahmanism but they tolerated religious policy क्या थी, tolerant towards other religions also, right. उसके अलावा अश्वमेध यज्ञ भी करते हुए मिले हैं। तो इस तरह आपको नोट्स बनाने हैं, बहुत छोटे डायरेक्ट, ताकि आप पढ़ें और आपको कॉन्सेप्ट तैयार हो पहले से, और जैसे ही पढ़ें आपके मतलब आप रिवाइज करें तुरंत जो है वो आपके दिमाग में छप जाए वो बातें फिर से, ठीक है। कॉन्सेप्ट यहाँ मैं क्लास में तैयार कर रहा हूँ आपका। प्रोसेस ऑफ चेंज अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो आपके तैयार हो चुके हैं प्रोसेस ऑफ चेंज। तो इस तरह बनाए जाते हैं नोट्स। बहुत सारे बच्चे पूछते हैं सर नोट्स कैसे बनाने, ऐसे बनाने हैं नोट्स, राइट। रिलीजन मतलब हर एक एम्पायर, हर एक एम्पायर की छह चीजें लिख लो और इन छह चीजों में क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आ रहे हैं, ठीक है। इन छह मतलब ये छह जो डिसिप्लिन है ना हिस्ट्री के, political history, administrative history, economic history, religious history, cultural history, social history, right. इनमें क्या क्या पॉइंट आप डाल सकते हैं, ठीक है, उन पॉइंट्स को डाल दीजिए, वही आपके नोट्स हैं, ठीक है। वन लाइनर, एक एक शब्द में, दो तीन फ्रेजेस में या दो तीन शब्दों के फ्रेज में आप अगर मतलब कंडेंस कर सकें उस इंफॉर्मेशन को तो बेहतर रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। A number of temples in honor of Vishnu, Shiv and other gods were also built during this period. Hiuen Tsang mentioned about the decline of Buddhism in Western Deccan, right? Hiuen Tsang ने ये भी बोला कि नॉर्थ इंडिया में भी ब्राह्मणिज्म फैल गया। अब दक्कन में भी बोल रहा है कि बुद्धिज्म डिक्लाइन कर गया है, लेकिन कांचीपुरम ने उसमें बोला कि वहां पर सौ जो है वो बुद्धिस्ट श्राइन्स हैं और वहां पर दस हजार से ज्यादा जो है दस हजार के लगभग बुद्धिस्ट मंक्स रहते हैं, ठीक है। But Jainism was steadily on path of progress, क्योंकि दक्षिण भारत में मैंने बोला ना वन थर्ड पॉपुलेशन जैनिस्ट है और वो ज्यादातर लोग जो है वो जैन पॉपुलेशन के ट्रेड करते हैं। सो इंपॉर्टेंट ट्रेड गिल्ड्स जो हैं वो जैनों के हाथ में है। आज तक महाराष्ट्र, कर्नाटका, गुजरात, राजस्थान, यानी कि जो वेस्टर्न जो मतलब पोर्ट्स हैं जिन जिन मतलब जिन राज्यों के पास या जिन रीजन के पास वेस्टर्न पोर्ट या वेस्टर्न जो पोर्ट्स हैं उनमें उनकी इंपॉर्टेंस रही है। वहां पर आज भी जैन जो ट्रेडर्स हैं उनका डोमिनेंस देखने को मिलता है, राइट। आर्ट और आर्किटेक्चर की बात की जाए चालुक्यों की। The Chalukyan Chalukyans were great patrons of art, they perfected the art of stone building without mortar. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत ही ज्यादा सवाल डायरेक्ट बनता है कि विदाउट मोर्टार स्टोन बिल्डिंग बनाने की आर्ट किसने जो है वो परफेक्ट करी है, तो हमें चालुक्यों का नाम लेना है, ठीक है। इन्होंने एक नया style of temple architecture develop किया जिसको वर्सा स्टाइल कहा गया in building of structural temples. So पल्लवों ने डेवलप किया है किसे? द्रविड़ को। चालुक्यों ने डेवलप किया है वर्सा स्टाइल, और नागर स्टाइल आगे हम देखेंगे, कल्चर वाले पार्ट में कराऊंगा कि नागर स्टाइल जो है वो किसने डेवलप किया, right. However the Varasa style reached its culmination only under Rashtrakuta. तो देखिएगा वही सेम है पैटर्न कि द्रविड़ को शुरू किया पल्लवों ने, लेकिन हाइट पर ले गए चोल। सिमिलरली वर्सा को शुरू किया चालुक्यों ने, हाइट पर ले गए राष्ट्रकूट और फिर होयसला, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। The structural temples of Chalukya exist in Aihole, Badami और पट्टादकल। अब यह पट्टादकल में मैंने आपको पहले भी मेंशन किया था, पट्टादकल के टेम्पल्स जिसमें वो रथ है, मैंने आपको बताया था चट्टानों को काटकर बनाए गए, ठीक है। सो पट्टादकल के मंदिर जो है वो ध्यान रखना है आपको। उसके अलावा अहियोल में और बदामी में जो है वो टेम्पल्स हैं वर्सा स्टाइल के हैं, चालुक्यों के हैं, ठीक है। केव टेम्पल आर्किटेक्चर, अब चालुक्यों के समय केव टेम्पल आर्किटेक्चर डेवलप हुआ है। Their cave temples are found in Ajanta, Ellora and Nashik. तो ये तो मैंने आपको राष्ट्रकूटों को भी बताया था कि राष्ट्रकूटों के समय में भी अजंता और एलोरा, लेकिन चालुक्यों से हमें शुरुआत जो है वो मतलब उससे पहले भी है। अगर आप देखें ना तो केव्स तो अजंता एलोरा की केव्स तो पहले भी थी, राइट। तो कुछ इनपुट यहाँ पर सतवाहनों ने दिया, कुछ वकटकों ने दिया, फिर कुछ चालुक्यों ने अपनी तरफ से इनपुट दिया, फिर उसके बाद हमें कुछ राष्ट्रकूट इनपुट देते हुए नजर आएंगे, ठीक है। कहाँ कहाँ पर? अजंता, एलोरा, नासिक में, ठीक है। The best specimens of Chalukya paintings can be seen in Badami cave temple and in Ajanta caves. Chalukyan paintings Ajanta caves की, देखिए राष्ट्रकूटों में मैंने आपको बताया था ना, राष्ट्रकूटों ने भी जो है वो अजंता और एलोरा में जो है वो अपने इनपुट दिए हैं, राइट। लेकिन राष्ट्रकूटों को शुरुआत कहाँ से मिली, राष्ट्रकूटों राष्ट्रकूटों को पता कैसे चला कि यहाँ पर हमें जो है वो आर्किटेक्चरल मतलब कुछ रिमेन्स मिल जाएंगे और उसमें हम पेंटिंग वगैरह कर सकते हैं या मतलब मंदिर बना सकते हैं, तो चालुक्यों से तो पता चला उन्हें, ठीक है। ये देखिएगा, तो ये है आपके एलोरा के, अजंता के, एलोरा के जो है वो हमें टेम्पल आर्किटेक्चर जो मतलब केव्स के अंदर जो पिलर देख रहे हैं आप, मोनोलिथिक पिलर्स हैं, फिर अंदर जो है वो मूर्तियां नजर आती हैं विष्णु की, शिव की, ठीक है। Temple architecture and art by early Chalukya है, देख रहे हैं आप, एक ये रॉक कट है, रॉक से पूरा जो है वो काट कर बनाया गया है, राइट। वर्सा स्टाइल जो है वो टेम्पल आर्किटेक्चर भी है ये। सो मैंने बोला ना नागर जो है वो शिखर स्टाइल भी कहा जाता है, द्रविड़ स्टाइल और उसके अलावा वर्सा स्टाइल, इन तीनों को हम समझेंगे आगे, मैं आपको बताऊंगा आगे कल्चर वाले पार्ट में डिटेल में करवाऊंगा, डरिए मत।
सो, आपका ऐसा लग रहा होगा कि अभी टेम्पल आर्किटेक्चर में मैंने डिटेल में ज़्यादा बताया नहीं, लेकिन जैसे कि मैंने कहा ना कल्चर वाले पार्ट में पढ़ना है हमें, आर्ट और ये सारी चीज़ें, तो वहां पर बहुत डिटेल में। यहाँ पर अभी एंशिएंट में हमें केवल एक, एक बेसिक पॉलिटिकल हिस्ट्री जनरेट करनी है, क्योंकि जब मैं वहां पर पॉलिटिकल हिस्ट्री कनेक्ट कर रहा हूँ तो आप ब्लैंक ना रहें, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा सवाल कल्चर में से बन रहे हैं, ठीक है। The reception given to Persian embassy by Pulakeshin II is depicted in painting at Ajanta. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ हिस्ट्री कि पर्शियन एम्बेसी खुसरो, खुसरो सेकंड की पुलकेशन सेकंड के समय में आती है। कहां से पता चल रहा है हमें? एक पेंटिंग है अजंता में, राइट, वहां से पता चल रहा है। Chalukya temples may be divided into two stages. जिस तरह Pallav टेम्पल डेवलपमेंट को हमने चार स्टेजेस में बांटा, चालुक्यन टेम्पल डेवलपमेंट को हम दो स्टेजेस में बांटेंगे। पहला क्या है? Represented by temples at Aihole और बदामी। पहला आहोल और बदामी में टेम्पल्स हैं, ठीक है। Among the 70 temples found at Aihole, चार इंपॉर्टेंट हैं। कौन कौन से? Lad Khan temple is a low flat roofed structure. अब इनका नाम याद रखेंगे आप, ठीक है, क्योंकि आगे कल्चर वाले पार्ट में इनको मैं करवाऊंगा। उसके अलावा दुर्गा टेम्पल है, रिजेम्बल्ड बुद्ध चैत्य। उसके अलावा हचीमाली गुड़ी टेम्पल है और जैन टेम्पल है मेगुती। तो ये चार इंपॉर्टेंट जो है वो कहां पर हैं? आहोल में। वैसे तो आहोल में कितने हैं? 70 टेम्पल्स हैं, उसमें से चार जो हैं ये चालुक्यन के समय के हैं, इंपॉर्टेंट टेम्पल्स हैं, ध्यान रखना है हमें। उसके अलावा among temples at Badami the Mukteshwar temple, Melagutti Shivalaya and are notable for their architectural beauty. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट डायरेक्ट पॉइंट बन रहे हैं ये। बदामी में चालुक्यन, अ, समय के टेम्पल्स कौन-कौन से हैं? तो मुक्तेश्वर टेम्पल और मेलागुत्ती। और उसके अलावा आहियोल में चार इंपॉर्टेंट टेम्पल्स कौन-कौन से हैं आपके? लदखान, उसके अलावा दुर्गा टेम्पल, हुची मालीगुड़ी और जैन टेम्पल कहाँ का? मेगुती का। आगे देखते हैं। A group of four rock cut temples at Badami are marked by high workmanship. The walls and pillared halls are adorned with beautiful images of gods and human beings. The second stage, so first stage में देख रहे हैं आप, so pillars में और वॉल्स में जो है वो हमें मूर्तियां बनती हुई नजर आ रही हैं चालुक्यन पीरियड से ही। सेकंड स्टेज कौन सी है? जो हमें पत्तक, अ, सॉरी, पट्टदकाल में जो नजर आता है। तो ये मैंने आपको ये पट्टदकाल के मंदिर तो पहले भी दिखाया मैंने आपको, है ना। कल्चर वाले पार्ट में जाएंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, जो रथ है वहां पर बीच में रखा हुआ है, ठीक है। There are 10 temples here, 4 in northern style and the remaining 6 in Dravidian style. So जबकि अहोल और बदामी वाले आपके वर्षा स्टाइल में, जो आपके पट्टदकाल हैं वो आपके नॉर्दर्न स्टाइल क्या होती है हमारी, क्या बोलते हैं, शिखर या, अ, नागर स्टाइल, और दक्षिण वाली कौन सी है? द्रविडियन स्टाइल, राइट। सो हमें पट्टदकाल में वर्षा स्टाइल आर्किटेक्चर नहीं देखने को मिल रहा है।
The Papanath temple is the most notable in northern style and is also it also reveals attempts to combine northern and southern features in one sculpture. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। पापनाथ टेम्पल कहां पर? पकड़, सॉरी, पतकडाल में, पतडकाल, सॉरी, पतडकाल में जो पापनाथ टेम्पल है वो नागर और द्रविडियन कल्चर को जोड़ने की कोशिश की गई है। और कहीं ना कहीं हम वर्षा को नागर और द्रविडियन कल्चर का, कल्चर को जोड़ने का जो बाय प्रोडक्ट है वही वर्षा कहलाएगा भी। देखेंगे जब हम वर्षा को पढ़ेंगे ना अच्छे से तो हम देखेंगे, हम जस्टिफिकाई, जस्टिफिकेशन करेंगे इस पॉइंट का कि क्या Varasa style of temple architecture product है जोड़े जाने का नागर और द्रविडियन, ठीक है। उसके अलावा Sangameshwara temple and the Virupaksha temple are famous for their Dravidian style. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। कहां पर ये द्रविडियन स्टाइल के कहां पर है? पटदकाल में। दो इंपॉर्टेंट आ गए, संगमेश्वरा और विरूपक्ष टेम्पल, बहुत important. The Virupaksha temple is built on the model of Kailashnath temple at Kanchipuram. Direct सवाल बनता है, ठीक है, कि चालुक्यों के समय में पटदकाल में बनाया गया विरूपक्ष टेम्पल किस और टेम्पल को रिजेंबल करता है? तो कैलाशनाथ टेम्पल जो कांचीपुरम में बनाया गया, ठीक है। It was built by one of the queens of Vikramaditya second. Sculpture bought from Kanchi were employed. And कैसे बनाया गया? क्योंकि कांची से ऑब्वियसली स्कल्पचर लाए होंगे, क्योंकि विक्रमादित्य ने तीन बार कांची को लूटा था। तो लूटने का मतलब क्या है कि सारे जितने भी मर-, मर्चेंट ट्रेड गिल्ड्स अपने कंट्रोल में लिए, मंदिरों से जितना धन था अपने कंट्रोल में लिया, ब्राह्मणों को जितने भी इंपॉर्टेंट लिटरेरी स्कॉलर्स थे सबको अपने पास ले आया होगा, जितने इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट है उन सबको उठाकर अपने पास ले आया होगा, ठीक है। तो ये मतलब बनता है कि किसी कैपिटल को ध्वस्त कर दिया गया, ठीक है। तो आज हमारा यहाँ पर ये टॉपिक होता है खत्म। सो काफी लंबा चला गया आज का टॉपिक, आई होप आपने लास्ट तक सर्वाइव किया होगा। लेकिन आज के हमारे इस टॉपिक से हमें बहुत सारे जो है वो सोर्स ऑफ हिस्ट्री के क्वेश्चन मिलते हैं। और ये जो आर्ट वाला पार्ट है ना, इसमें आपको लगेगा कि बहुत मैंने कम जानकारी दी है, जानकर कम दे रहा हूं क्योंकि कल्चर वाले पार्ट में कनेक्ट करता हुआ मिलूंगा आपको मैं, ठीक है। तो आपको यहां से केवल एक हिंट ले लेनी है कि अच्छा क्या-क्या हमें आगे कल्चर में पढ़ना है, और वो कल्चर वाले पार्ट में मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा और कहानी को कनेक्ट करना सीखेंगे हम। ये लंबे सेशंस का मतलब क्या है, कहानी हमारी कनेक्ट हो, चालुक्यों के साथ पल्लवों को जोड़ना है, चालुक्यों के साथ कदम्ब को जोड़ना है, चालुक्यों के साथ राष्ट्रकूटों को, सतवाहनों को, ठीक है, नॉर्थ इंडिया की हिस्ट्री को सेंट्रल इंडिया या दक्कन की हिस्ट्री को सदर्न इंडिया की हिस्ट्री के साथ जोड़ना है, हमें कनेक्ट करना है, ठीक है।
इस सेशन की पीडीएफ आपको कहां से मिलेगी? Telegram channel Chauhan underscore sir underscore history. So PDF आपको चाहिए होगी तो वहां से मिलेगी। उसके अलावा स्पेशल क्लासेस के लिंक आपको वहां से मिलेंगे, जिसमें हमने पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज खत्म करी और अब हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज जो है वो चल रही है, ठीक है, जिसके लेटेस्ट अपडेट आपको Telegram Channel पर ही मिलेंगे। उसके अलावा अगर आप मुझे डीएम करना चाहते हैं तो इंस्टा पर डीएम कर सकते हैं, सेम हैंडल से आपको मैं इंस्टा पर भी मिल जाऊंगा। और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं या किसी भी Unacademy के कोर्स को अगर आप सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो मेरा कोड जरूर यूज करें, Chauhan underscore sir underscore history. आपको मिलेगा दस परसेंट डिस्काउंट और मुझे मिलेगा आप लोगों का सपोर्ट, जिस सपोर्ट की मुझे जरूरत है, राइट। इस वीडियो को, ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो। जिस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप एक्टिव हैं शेयर कर दें मेरी वीडियोस को, शर्माए मत, सपोर्ट दिखाएं मुझे थोड़ा अपना, मुझे ज़रूरत है उस सपोर्ट की, ठीक है। तो खत्म करते हैं आज इस सेशन को, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care, have a nice day.